हाय एवरीवन, ये FSSAI live mock test 3 है। इसके अंदर हम लोग सारे क्वेश्चंस हम लोग कवर करने वाले हैं, सारे क्वेश्चंस के सॉल्यूशन देखेंगे। जो पार्ट टू था यानी कि FSSAI live mock test 2, उसका सॉल्यूशन में जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग का एक क्वेश्चन जो है गलत हो गया था, सिली मिस्टेक हो गया था वहाँ पे। सो, मैंने आपको वीडियो के लास्ट में बता दिया था कि थोड़ा सा मैं डाउन हूँ, जिसके कारण हो सकता है कि कुछ क्वेश्चंस आपको मैं गलत करवा दूं, लेकिन बहुत सिली मिस्टेक था, वो कोई पकड़ लेता उसे, ठीक है। यहाँ पे जो है FSSAI live mock test 3, आज मैं बिल्कुल ठीक हूँ, सारे क्वेश्चंस आपको अच्छे से करवाने वाला हूँ, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग पहला इसका जो सेक्शन है उसके टोटल 20 क्वेश्चंस है। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, पेपर एंड पेन, ये रिलेटेड वर्ड जो है हमें फाइंड करना है। पेपर और पेन जिस तरीके से रिलेटेड है, हमें स्मार्टफोन को रिलेट करना है नेक्स्ट वाले वर्ड से। ऑप्शंस जो है वो है मेरा finger, mouse, processor and charger. Now mouse और प्रोसेसर ये दो जो है वो स्मार्टफोन से लेना देना इनका कोई नहीं है, तो ये दोनों पहले ही खत्म हो गए। नाउ चार्जर और फिंगर हो सकता है, लेकिन यहाँ पे पेपर और जो रिलेट है वो पेन से रिलेटेड है। तो पेपर के ऊपर अगर हमें कुछ भी लिखना होता है तो हम पेन का यूज करते हैं। स्मार्टफोन के ऊपर अगर हमें कुछ भी करना होगा तो हम लोग क्या यूज करेंगे, फिंगर यूज करेंगे। तो फिंगर मेरा राइट आंसर होगा, चार्जर नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है मेरा सेम रिलेटेड वर्ड है यहाँ पे अल्फाबेटिक वाला। सो डब्ल्यू एन के और सी टी क्यू ये आपस में जिस तरीके से रिलेट है, तो पहले हमें इसका न्यूमेरिकल वैल्यूज देखना पड़ेगा। डब्ल्यू जो होता है वो 23 होगा, एन जो होगा वो 14 होता है, के जो है वो 11 होगा, सी थ्री होता है, टी ट्वेंटी होता है और फिर मेरा क्यू जो है वो 17 होता है। नाउ यहाँ पे प्लस सिक्स करने से मुझे 17 दिख रहा है, यहाँ भी प्लस सिक्स और जो है यहाँ पे 26 और 3 कितना होता है, छः तीन नौ, सो 29 होगा। तो यहाँ पे भी प्लस सिक्स का गैप है। तो जैसे जो सी सी है यहाँ पे, सी का जो अल्फाबेटिक नंबर्स हैं ए बी सी, तो सी का जो न्यूमेरिकल वैल्यू होगा वो 3 होता है। लेकिन अगर जेड के बाद देखें तो जेड 26 होगा, 26 के बाद थर्ड नंबर पे प्लेस पे जो है मेरा सी मिलता है, यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ वाला जो वैल्यू होगा वो सी होता है। तो ये सारा जो है ना plus six plus six plus six का डिफरेंस है। सेम जो है मुझे जेड के साथ होगा। यहाँ पे जेड ऑलरेडी 26 है, तो सिक्स्थ नंबर पे जो है मुझे एफ वाला वर्ड मिलेगा, तो ये दोनों गलत हो गया। नाउ लास्ट वाला देखो सी थ्री है, तो 3 में अगर हम लोग 6 ऐड करें तो 9 मिलेगा। 9 जो होता है वो मेरा आई होगा, यानी कि जो सेकंड ऑप्शन है वो मेरा सही आंसर है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है 149 एंड 300, ये दोनों आपस में जिस तरीके से रिलेट होगा, मुझे 119 का उसी के साथ जो सेकंड वाला वर्ड होगा उसके साथ रिलेशन ढूंढना है। नाउ 149 को जब मैं 2 से मल्टीप्लाई करता हूं तो मुझे कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ दूना तीन सौ, तीन सौ से अगर मैं 2 माइनस करूंगा तो two eight sorry two nine eight मुझे मिलेगा। 298 में अगर मैं प्लस टू कर दूं तो मुझे 300 मुझे मिल जाएगा। नाउ सेम प्रोसेस से अगर मैं 119 में 2 से मल्टीप्लाई करके जो मेरा रिजल्ट होगा कितना होगा, उन्नीस दूना अड़तीस, दो सौ अड़तीस, और इसमें 2 ऐड करूंगा तो मुझे 240 मिलेगा। नाउ 240 ऑप्शन में है तो ये मेरा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट जो है फाइंड द ऑड वर्ड, हमें ऑड वन आउट जो है इसमें से सेलेक्ट करना है। बोट, क्रूज और राफ्ट, ये तीनों जो है बोट से ही रिलेट हैं एक दूसरे से। बस जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है, तो बस इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो भी अगेन ऑड वन आउट है। ए वाई डब्ल्यू पहला है, दूसरा है एन के आई, तीसरा जो है वो है मेरा एस क्यू ओ और चौथा है मेरा जी ई सी। नाउ इसे हम लोग कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, तो अब देखो यहाँ पे जो ए जो है वो मेरा वन होता है, वन को अगर जो वन मतलब उसका न्यूमेरिकल वैल्यू वन है, लेकिन जेड के बाद अगर देखें तो छब्बीस के बाद सत्ताईस होता है, है ना। वाई जो है वो मेरा ट्वेंटी सिक्स होता है और डब्ल्यू मेरा ट्वेंटी थ्री होता है, ठीक है। सो यहाँ पे अच्छा वाई जो है, सॉरी वाई, वाई के बाद जेड, जेड मेरा ट्वेंटी सिक्स होता है, वाई मेरा ट्वेंटी फाइव होता है, ना कि ट्वेंटी सिक्स होता है। यहाँ पे आप देखो माइनस टू का डिफरेंस है, यहाँ पे भी मुझे माइनस टू का डिफरेंस मिल रहा है इस वाले केस में। एन के I, N जो है वो मेरा फोर्टीन है, के इलेवन है, आई मेरा जो है वो नाइन होता है। नाउ यहाँ पे मुझे दो का डिफरेंस मिल रहा है, यहाँ पे मुझे थ्री का डिफरेंस मिल रहा है। एस क्यू ओ का अगर हम लोग केस देखें तो एस नाइनटीन होता है, क्यू सेवनटीन होता है, ओ मेरा फिफ्टीन है। यहाँ पे मुझे माइनस टू का डिफरेंस मिलेगा, यहाँ भी मुझे माइनस टू का डिफरेंस मिल रहा है। और जी ई सी, जी जो है वो मेरा कितना होता है, जी सेवन होगा, ई जो है वो मेरा फाइव होता है और सी जो है वो मेरा थ्री मिल रहा है। तो यहाँ पे भी कितना का डिफरेंस मिल रहा है, माइनस टू का डिफरेंस मिल रहा है। तो यानी एन के आई को छोड़ के बाकी सब का जो डिफरेंस है वो माइनस टू का है, यानी इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा एन के आई। नाउ जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है मेरा forty seven, one zero nine, eighty seven and eighty three. Now इस क्वेश्चन में देखो सारे प्राइम नंबर है एक्सेप्ट एटी सेवन। एटी सेवन जो है वो मेरा थ्री से डिवाइड होता है, तो एटी सेवन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है मेरा a series is given with one word missing. हमें एक सीरीज दी गई है जिसमें से एक वर्ड मिसिंग है। जो सीरीज है वो है मेरा ant, basket, charger, device. Next वाला हमसे पूछा गया है, तो पहला वाला देखो एंट जो है वो ए से स्टार्ट हो रहा है, बास्केट बी से स्टार्ट हो रहा है, चार्जर सी से स्टार्ट हो रहा है, डिवाइस जो है वो डी से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि उसके बाद वाला जो है वो ई से स्टार्ट होगा, A B C D E, E for engine. तो यहाँ पे इंजन जो है वो राइट आंसर होगा। इसके बाद का जो क्वेश्चन है वो कह रहा है हमें a series is given with one word missing. हमें जो मिसिंग वर्ड है सेम है, मिसिंग वर्ड हमें फाइंड करना है। पहला वाला है पी है, दूसरा वाला एस है, तीसरा वाला डब्ल्यू है, उसके बाद वाला बी है, उसके बाद का फाइंड करना है। तो पी जो है होता है वो मेरा सिक्सटीन होता है, एस नाइनटीन होता है, डब्ल्यू ट्वेंटी थ्री होता है, बी टू होता है, लेकिन अगर जेड के बाद काउंट करें तो जेड ट्वेंटी सिक्स हो गया, उसके बाद ट्वेंटी सेवन, उसके बाद ट्वेंटी एट। तो जो मेरा बी जो होगा वो मेरा ट्वेंटी एट होगा और फिर उसके बाद का हमें फाइंड करना है। ना अगर डिफरेंस देखें तो यहाँ पे कितने का डिफरेंस मुझे मिल रहा है, थ्री का डिफरेंस मिल रहा है। मतलब सिक्सटीन में अगर मैं थ्री ऐड करूँ तो मुझे नाइनटीन मिलेगा, नाइनटीन में मैं फोर ऐड करूंगा तो मुझे ट्वेंटी थ्री मिलेगा। ट्वेंटी थ्री में मैं फाइव ऐड करूंगा तो मुझे ट्वेंटी एट मिलेगा। ना फाइव के बाद क्या आएगा, सिक्स ऐड करना पड़ेगा मुझे। सो आठ से चौदह, यानी कि यहाँ पे मुझे कितना मिलना चाहिए, थर्टी फोर मिलना चाहिए। ना अब मुझे थर्टी फोर पे कौन सा नंबर होगा ये तो हमें नहीं पता, लेकिन ये जो चूंकि ये ट्वेंटी एट जो था वो एक्चुअली क्या था, बी था। ना बी में अगर मुझे सिक्स ऐड कर दूं तो मुझे जो दिखेगा वो एक्चुअली में क्या दिखेगा, एट दिखेगा। तो एट का मतलब क्या होता है सर, तो एच की जो वैल्यू होगी वो एट होती है, तो एच इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अच्छा है, समझ में आ गया होगा सभी को। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है वो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है one zero nine, then hundred, then ninety two, then eighty five, then उसके बाद वाला हमें फाइंड करना है। तो अब देखो वन जीरो नाइन से हंड्रेड के बीच का डिफरेंस कितना है, तो आप बोलोगे माइनस नाइन, मतलब अगर मैं वन जीरो नाइन में से नाइन माइनस करूंगा तो मुझे हंड्रेड मिलेगा। ना अगर मुझे हंड्रेड से नाइन्टी टू चाहिए तो मुझे कितना माइनस करना पड़ेगा, एट माइनस करना पड़ेगा। नाउ नाइन्टी टू से अगर मुझे एटी फाइव चाहिए तो मुझे क्या करना पड़ेगा, तो आप बोलोगे सर सेवन माइनस कर दो तो आ जाएगा। नाउ तो देखो नौ है, फिर आठ है, फिर सात है, तो उसके बाद वाला मुझे छह का जो डिफरेंस होना चाहिए छह मिलेगा। तो एटी फाइव से अगर मैं सिक्स माइनस करूंगा तो मुझे seventy nine as a option मुझे दिखेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, Akash sorry Akar's birthday is on Saturday twenty ninth July. Akar's का जो बर्थडे है वो है मेरा सैटरडे को उनतीस जुलाई को पड़ता है। On what day of the week will be Ojas birthday in the same year if the Ojas was born on twelfth August. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आपसे पूछा गया है कि उनतीस जुलाई को अगर सैटरडे है तो आपसे पूछा जा रहा है कि जो ट्वेल्थ अगस्त होगा उस ट्वेल्थ अगस्त को कौन सा डे होगा, हमें ये बताइए। ठीक है, हमें सिंपली क्या करना है, इसमें ईयर चूंकि सेम है तो हमें सिर्फ डेज काउंट करना है, उसे सेवन से डिवाइड करना है और जो मेरा रिमाइंडर आएगा उसी के अकॉर्डिंग हम लोग डिसाइड करेंगे। ना उनतीस जुलाई है तो यानी कि जुलाई में और मेरा दो दिन बच जाएगा क्योंकि थर्टी फर्स्ट जुलाई होता है, मतलब जुलाई में टोटल इकतीस दिन होता है। ना अगस्त का बारह दिन तो टोटल मेरा फोर्टीन डेज हो गया। इसे सेवन से डिवाइड करेंगे तो ये पूरा पूरा कट जाएगा, यानी रिमाइंडर जीरो मिलेगा, यानी कि हमें जो नेक्स्ट डे जो मिलने वाला है वो हमें वापस सैटरडे ही मिलने वाला है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम लोग। ये जो आप ये वाला जो क्वेश्चन है डेट वाला और जो पेपर में पूछ सकता है ये ये थोड़ा रेयर होता है, लेकिन अगर पेपर में आ जाए तो नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट जो है इसे मिस कर देते हैं। तो वहां पे अगर आप इसे कर लोगे, क्योंकि अभी समय है, हार्डली दो तीन घंटे का होगा, आप यूट्यूब पे वीडियोस देख लेना, आपको मिल जाएगा कहीं ना कहीं। इसे अगर आप कर लोगे, अगर ये पेपर में आएगा ना तो आपके पास एक एज मिल जाएगा कि हाँ आपने अटेम्प्ट करा है। एटी परसेंट तो श्योर शॉट है, इस क्वेश्चन को मिस करके आएंगे। तो अगर आप इसलिए देने का रीज़न ये था क्योंकि आप इस तरह के क्वेश्चन जरूर एक बार कर लीजिए, क्योंकि अगर आता है इस तरह का क्वेश्चन तो आपके पास एक प्लस पॉइंट हो।
Now question number 11 है, the weight of four boys are 30, 70, 60 and 20. Which of the following can not be the total weight in kilograms of any combination of these boys? हमें चार वेट दिया गया है चार लड़कों का। अब, अब यहाँ पे इनका सम दिया हुआ है, किस तरीके से सम है, इन चारों को अलग-अलग तरह से कॉम्बाइन करा गया है, चारों को या फिर इनमें से कोई तीन को, ठीक है। Any combination of these boys, किसी भी तरह का कॉम्बिनेशन है। तो क्वेश्चन इसमें से कौन सा पॉसिबल नहीं होगा ये बताओ ना। देखो यहाँ पे एक है मेरा 30, दूसरा है 70, फिर 60 है, फिर 20 है। अब स-, सात तीन दस होता है और दस दो बारह होता है, तो ये तो हो जाएगा। नेक्स्ट मेरा 190, तो सात तीन दस और छः दो आठ, तो टोटल मेरा 180 होता है। यहाँ पे 190 है, 180 मुझे यहाँ पे दिख जा रहा है, 190 पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि अब देखो यहाँ पे जब सबको सम करके जब मुझे 180 मिल रहा है तो ऑब्वियस है कि 190 जो है इनमें से किसी तीन को भी अगर मैं प्लस करूं तो मुझे नहीं मिलेगा, तो यानी 190 जो होगा वो मेरा राइट आंसर होगा। मतलब इसमें ज्यादा कुछ सोचना ही नहीं है आपको, जैसे इन सबको ऐड करा आपने देखा कि 180 आ रहा है लास्ट मेरा, तो जब वन नाइन, 190 तो पॉसिबल ही नहीं होगा, तो इससे इजी क्वेश्चन हो ही नहीं सकता। सिर्फ आप सबको सम कर लो, आप समझ जाओ कि 180 आ रहा है तो 190 का कोई मतलब ही नहीं बना, तो आगे हमें कुछ करना ही नहीं है। क्वेश्चन नंबर 12 है, from the given word select the word which can not be formed using the letter given, uh, using the letter of the given words. तो यहाँ पे है मेरा अल्टीमेट, तो टाइम टी मुझे दिख रहा है, आई दिख रहा है, एम दिखेगा, ई दिखेगा, टाइम बन जाएगा, लेम भी बन जाएगा, एल ए एम ई। टिमिड में मुझे आई दो बार दिख रहा है, यहाँ पे आई मुझे सिर्फ एक ही बार दिख रहा है, तो यानी जो टिमिड होगा वो मेरा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, if number is coded as this then how will mail be coded as. अगर नंबर को जो है, नंबर को किस तरीके से लिखा गया है, N U M B E R, इसे लिखा गया है W P D O T G, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एन जो है वो 14 होता है, पी 16 यहाँ पे मुझे ऐसे दिख रहा है, देखो एन 14 है, यहाँ पे पी 16 दिख रहा है, यू 21 है, यहाँ पे मुझे 23 दिख रहा है, दो दो का यहाँ पे डिफरेंस हो गया। नेक्स्ट जो है वो मेरा एम जो है वो 13 है, 13 में अगर मैं 2 ऐड करूंगा तो मुझे 15 ओ दिखेगा, बी में 2 ऐड करूंगा तो मुझे डी दिखेगा। फिर ई फाइव होता है, जी सेवन है तो प्लस टू करा गया है, आर से मुझे टी ट्वेंटी मिला है, आर कितना होता है 18, तो प्लस टू, मतलब क्रॉस रिलेशन है दो दो वर्ड्स का। नाउ जो मेल है M A I L, so M 13 होता है, 2 ऐड करेंगे तो मुझे 15 यहाँ पे दिखेगा, और फिर ए वन है, 2 ऐड करेंगे तो मुझे यहाँ पे 3 यानी सी दिखेगा। तो उसमें मुझे सी से स्टार्ट होगा, सी से ये स्टार्ट है, सी से ये स्टार्ट है, 15 ओ फिफ्टीन होता है, ये नहीं होगा, यानी कि ये आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पे, अ, जो है मुझे जो साइन सिंबल्स हैं वो उसे उसका वो बोल रहा है कि उसका रिप्रेजेंटेशन अलग अलग है। तो यहाँ पे मुझे two plus six into four minus fifteen divide by ten मुझे ये गिवन है, ठीक है, ये डिवाइड है, डिवाइड बाई टेन। नाउ अब कह रहा है कि प्लस जो है वो इंटू है, माइनस जो है वो मुझे प्लस गिवन है, इंटू जो है वो मुझे डिवाइड गिवन है और डिवाइड जो है वो मुझे माइनस गिवन है। तो बताओ इसका वैल्यू क्या होगा। बहुत सिंपल है, इतना जो है वो मुझे साफ साफ पता चल रहा है, ये मुझे थ्री देगा ना। उसके बाद प्लस फिफ्टीन है यानी एटीन हो गया, एटीन से अगर मैं दस माइनस कर दूं तो मुझे एट मिल जाएगा। सो एट जो होगा वो मेरा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करें तो इसमें एक रिलेशन दिया हुआ है और जो रिलेशन है वो बहुत सिंपल सा है, three at the rate of seven, दोनों को ऐड कर दो, थ्री प्लस सेवन कितना होता है टेन, टेन इंटू टू करा ट्वेंटी मिला। सेकंड वाले में देखो nine plus four thirteen, thirteen two ज़ा ट्वेंटी सिक्स होता है, seven plus one eight, eight two ज़ा सिक्सटीन होगा, तो सत्रह प्लस दो तो आप बोलोगे सत्रह दो उन्नीस होगा, उन्नीस दूना कितना मिलेगा मुझे अड़तीस मिलेगा। सो थर्टी एट जो है ये इसका राइट आंसर होगा। नाउ इस क्वेश्चन में मुझे फाइंड करना है मिसिंग नंबर। सो कैसे फाइंड होगा, तो अब यहाँ पे देखो आप तीन दो पाँच और फिर छः पाँच ग्यारह, बहुत सिंपल है। इन दोनों का sum forty five plus thirty six मुझे एटी वन दिखा, टू हंड्रेड सिक्सटीन और थ्री हंड्रेड फिफ्टीन मुझे फाइव थर्टी वन दिखा, तो इन दोनों को ऐड कर देंगे, जो आएगा यहाँ पे आंसर आपको दिख जाएगा। तो रीजनिंग के क्वेश्चन सिंपल सिंपल है, कितना आएगा आप यहाँ पे देखो सिक्स मुझे दिखेगा लास्ट में, सिक्स यहाँ पे फोर दिखेगा, सो वन फोर्टी सिक्स मुझे यहाँ पे मिलेगा। तो वन फोर्टी सिक्स जो है वो मेरा राइट आंसर आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो रीजनिंग के क्वेश्चन बहुत सिंपल थे, आप इजिली जो है इसमें ट्वेंटी क्वेश्चन है, तो आ, हर क्वेश्चन फोर मार्क्स का है, तो अस्सी नंबर आप आराम से इजिली ला सकते थे इसमें। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लेते हैं। सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन है, a person moves twelve metre to the south. Now अब जब भी हम लोग पेपर में डायरेक्शन बनाते हैं तो ईस्ट हमेशा इधर होगा, वेस्ट इधर होता है, नॉर्थ ऊपर की तरफ होगा, साउथ जो है वो मेरा नीचे की तरफ होता है। एक पर्सन जो है वो साउथ की तरफ जो है बारह मीटर जा रहा है, साउथ की तरफ जो है वो पहले किधर गया, इधर बारह मीटर, सो ट्वेल्व मीटर ये इधर गया। Then he turns right and moves ten metre. ना अब वो इधर राइट की तरफ मूव करा और वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, दस मीटर का डिस्टेंस जो है वो ट्रेवल कर रहा है। ना उसके बाद कह रहा है he turn again turns right and move six metre. अब जो है दोबारा वो जो है राइट लेता है और छह मीटर का डिस्टेंस जो है वो कवर करता है। From here he travels twenty metre towards the east. अब यहाँ से जो है वो पूर्व की तरफ, ईस्ट की तरफ जो है वो कितना मीटर जा रहा है, वो बीस मीटर जा रहा है। सो दस दस बीस अप्रोक्सीमेटली यहाँ तक जाएगा। Now he turns left and move six metre. अब जो है वो लेफ्ट जाता है और सिक्स मीटर जो है टर्न लेता है। तो क्वेश्चन है स्टार्टिंग पॉइंट से वो कितना डिस्टेंस पे होगा, तो ऑब्वियस है कि स्टार्टिंग पॉइंट से ये टोटल जो है मेरा जो है कितना था, तो ये टोटल मेरा बीस था, बीस में से ये हाफ है, तो यानी कि जो दस मीटर होगा वो दस मीटर मेरा आंसर होगा। सो दस मीटर ये मेरा राइट आंसर है।
Now question number 18 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 18 है which one of the following cube is the answer figure can not be made based on the unfolded cube in the question figure. Simple है, आपको एक फिगर दिया हुआ है, आपको पहले देखो अगर इसे मैं फोल्ड करूं, अगर मैं इसे फोल्ड कर देता हूं तो मुझे एक ऐसा क्यूब दिखेगा। देखो इस तरह का क्वेश्चन जब भी मिलेगा ना तो आपको ऐसे ही सॉल्व करोगे तो जल्दी और एक्यूरेसी के साथ सॉल्व होगा, नहीं तो अगर जो क्यूब वाला जो मेथड मैंने आपको सिखाया हुआ है उससे अगर सॉल्व करने जाओगे तो काफ़ी टाइम लगेगा। और जब मैं इसे फोल्ड करूंगा तो आप देखो ये जो पोर्शन है, जो क्रॉस वाला जो पोर्शन है वो इस क्यूब के पीछे वाले फेस पे आएगा। 5 जो है ये आपको ऊपर इस तरीके से दिखेगा, नीचे की तरफ जो है ये मुझे स्क्वायर दिखेगा, इस वाले फेस पे जो है मुझे डबल सर्कल दिख रहा है, सामने में मुझे हेक्सागन दिखेगा इस तरह से, और इस वाला जो फेस होगा इस साइड में मुझे हैश दिखेगा। नाउ अब देखो, अब कह रहा है कि ये जो चार जो फोल्ड्स आपको दिए गए हैं तो इसमें से कौन सा सही नहीं है, can not be based. So कौन सा सही नहीं है मुझे ये देख, देखना है। तो देखो पहला वाला जो है, अब देखो इसमें जो है ये जो सर्कल है वो मुझे ऊपर की तरफ दिख रहा है, सर्कल को मुझे ऊपर की तरफ करना पड़ेगा, और उस सिचुएशन में ये जो क्रॉस वाला जो सिंबल है वो मुझे जो पीछे की तरफ था वो मुझे इधर दिख रहा है। यानी कि अगर मैं इस वाले को, इस वाले को इसके अकॉर्डिंग मैं एडजस्ट करूं तो मैं मुझे क्या करना पड़ेगा मैं आपको वो बता रहा हूँ। देखो ये वाला जो पोजीशन है ये ऊपर की तरफ गया है, ठीक है, इस वाले पोजीशन को मुझे ऊपर की तरफ करना है, और जो स्क्वायर वाला पोजीशन जो नीचे था वो सामने की तरफ आया है, तो मतलब मुझे इसे उठाना है। सबसे पहले अगर मैं इसे ऐसे उठाऊंगा तो मुझे ये वाला शेप मुझे ऐसे दिखेगा। समझाने में मुझे टाइम लग रहा है, ऐसा ऐसा टाइम नहीं लगता। सो, ये वाला फेस ऊपर की तरफ जाएगा तो ये सर्कल मुझे यहाँ दिखेगा, ठीक है। 5 जो है वो इस वाले एरियाज में मुझे दिखेगा, ये जो स्क्वायर वाला फेस है वो मेरा यहाँ पे आ जाएगा। सामने में यही हेक्सागन ही मुझे एज it is जैसा था मुझे वैसा ही दिखेगा। पीछे की तरफ ये क्रॉस जो है वैसे ही दिखेगा मुझे। ना जो ये जो हैश है वो नीचे की तरफ मुझे आ जाएगा। ना अब मुझे इसे जो कन्वर्ट करना है, ये जो स्क्वायर वाला पोर्शन है उसे सामने की तरफ करना है, तो यानी कि इस फेस को मुझे यहाँ लेकर के आना है, तो मैं उसे ऐसे घुमाऊंगा। तो जब मैं ऐसे घुमाऊंगा इसे तो ऊपर वाला फिगर एज it is होगा, सामने की तरफ जो है ये मुझे स्क्वायर दिखेगा। ये जो हेक्सागन है वो मेरा इस साइड आ जाएगा, क्योंकि मैं इसे इधर घुमा रहा हूँ, इधर कर रहा हूँ, तो ये हेक्सागन जो है इधर चला जाएगा। तो हेक्सागन का जो फेस होगा वो मेरा इस वाले साइड में जो मुझे इधर दिखेगा यहाँ पे।
ठीक है, और ये सामने का तरफ हो गया। और इधर जो पीछे वाला जो क्रॉस था वो चूंकि मैं इधर घुमा रहा हूँ तो क्रॉस मुझे इधर दिख जाएगा, तो क्रॉस इधर दिख गया, ये वाला फेस इधर दिख गया, ये वाला फेस इधर दिख गया। और जो ये जो फिफ्थ वाला जो पोर्शन जो फाइव लिखा हुआ है इस फेस पे था वो फाइव मेरा पीछे चला जाएगा। तो अब देखो ये वाला फेस मुझे आराम से दिख जाएगा यहाँ पे। सेकंड वाले की बात करें तो पांच जो है वो ऊपर की तरफ दिख रहा है, फाइव जो है ये ऊपर की तरफ ही है, हैश जो है वो सामने की तरफ दिख रहा है, हैश को मैं इधर लेकर के आऊंगा तो सामने मुझे हैश दिख जाएगा। ना उस सिचुएशन में जब हैश मेरा सामने की तरफ दिखेगा तो ये जो हेक्सागन है वो मेरा इस फेस पे दिखना चाहिए, इस वाले फेस पे हेक्सागन दिखना चाहिए, लेकिन इस वाले फेस पे मेरा क्रॉस बना हुआ है, तो ये वाला जो फिगर है ये पॉसिबल नहीं होगा, तो ये मेरा राइट आंसर होगा। ठीक है, तो जब ये हो जाएगा तो फिर हम नीचे वाले में क्यों जाएं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है पेपर फोल्डिंग से क्वेश्चन है। इसे इस तरह से किया गया, तो जब मैं इसे ओपन करूंगा यहाँ तक, क्योंकि चूंकि ये यहाँ से इधर फोल्ड हुआ है, जब मैं इसे ओपन करूंगा तो मुझे एक इस तरीके का दिखेगा। और इसे जब मैं दोबारा इतना खोलूंगा तो ये वाला मुझे यहाँ तक दिखेगा और ये वाला जो है वो मुझे यहाँ पे ऐसे दिखेगा। अब इसे मैं उठा के इधर अगर करूँ तो ये चीज़ मुझे ऐसे इधर आके जाएगा, इधर वाला इधर आके चला जाएगा और ये वाला जो है ऐसे आ जाएगा। तो मुझे इस तरीके का फेस दिखेगा, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो मेरा राइट आंसर होगा। Now last question, question number twenty. Question number twenty जो है वो मिरर बेस्ड क्वेश्चन है और इसमें जो है मुझसे बोला गया है कि इसके इधर अगर जो है मैं if the mirror is placed on the line M N then which of the answer figure is the right image of the given figure. इसका राइट कौन सा होगा? तो ऑब्वियस है कि मुझे इधर वाला जो फेस होगा स्क्वायर का, अगर मैं ऐसे स्क्वायर बनाऊंगा तो इधर वाला जो फेस होगा मुझे इस तरीके से ब्लैंक दिख रहा है। ठीक है, ये ऐसे दिखेगा, ये वाला पोर्शन मुझे यहाँ पे आएगा और ये चीज मुझे यहाँ पे इस तरह से दिखेगी। ठीक है, नाउ ये वाला जो कोना है उसके साथ ऐसे दिख रहा है, तो यहाँ पे कोना ऐसे मुझे ये दिखेगा। तो यानी कि जो ऑप्शन टू है वो मेरा राइट आंसर है। ठीक है, तो ये रीजनिंग के टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस थे। नेक्स्ट जो है वो है मेरा quantitative aptitude and numerical ability का क्वेश्चन।
सो क्वांट का पहला क्वेश्चन है, the weight of two friend Amit and Atul are in the ratio of two is to three. दो फ्रेंड है, एक का नाम है मेरा अमित, दूसरा का नाम है मेरा अतुल। दोनों का जो वेट का जो रेशियो है वो है मेरा two is to three. Amit weight increased by twenty percent and the total weight of both together becomes thirty seven point eight. दोनों का जो टोटल वेट है वो थर्टी सेवन पॉइंट एट हो जाता है, which is an increase of twenty six percent. मतलब अगर दोनों का अमित और अतुल का टोटल वेट अगर हम लोग मान लें हंड्रेड है, तो जो टोटल वेट है वो छब्बीस प्रतिशत बढ़ जाता है, यानी कि एक सौ छब्बीस हो जाता है। ठीक है, और ये जो एक सौ छब्बीस परसेंट है वो एक्चुअल में है कितना, तो थर्टी सेवन पॉइंट एट। ये हमें ये क्वेश्चन यहाँ तक ये कह रहा है।
तो 37.8 जो है वो 126% का वैल्यू है, यानी कि 100% का अगर हमें निकालना पड़े तो बहुत ईजिली हम लोग निकाल सकते हैं। 37.8 डिवाइड बाई 126 फिर इंटू 100, इसे सॉल्व कर देंगे तो बारह तिया छत्तीस, छः तिया अठारह, तीन बार में ये कट जाएगा और पॉइंट से एक ज़ीरो कट जाएगा, यानी 30। मतलब जो दोनों का जो वेट है वो दोनों का वेट मिला के है मेरा 30 केजी, ठीक है। इधर इन दोनों का सम कितना होता है 5, 5 और 30 कैसे रिलेट हो जाएगा, 5 6 30, यानी 6 जो है वो फैक्टर ऑफ मल्टीप्लिकेशन हो गया। तो जो अमित का वेट होगा वो होगा 12 और जो अतुल का वेट होगा वो होगा 18। नाउ क्वेश्चन ये है यहाँ पे कि अमित का वेट इंक्रीज्ड बाय 20%, अमित का जो वेट है वो 20% इंक्रीज हुआ, तो 12 का 20% कितना होता है सर? तो आप बोलोगे सर बारह दूना चौबीस, टू पॉइंट फोर होगा। तो 2.4 इंक्रीज हो गया, यानी टोटल कितना हो गया 14.4, ठीक है। टोटल वेट दोनों का जो है वो 37.8 हो गया था जब इंक्रीज हुआ तो, तो 37.8 जो है जब दोनों का टोटल वेट इंक्रीज हुआ था तो था, जिसमें से अमित का जो वेट है वो है मेरा 14.4, माइनस कर दिए, यहाँ पे कितना आ जाएगा 4, 4 3 7, और यहाँ पे 3 माइनस 1 कितना होगा 2, सो 23.4 जो केजी होगा शायद, आई थिंक यहाँ तो यूनिट नहीं लिखा हुआ है, मान लेते हैं 23.4 केजी जो है ये मेरा रेस्ट वेट है जो इंक्रीज हुआ है। तो ये किसका इंक्रीज होगा? तो आप बोलोगे सर दूसरे वाले का जिसका नाम है अतुल। तो 18 किलो था, इंक्रीज होकर के ये हो गया मेरा 23.4 केजी। कितना का इंक्रीज हुआ है तो माइनस कर देंगे, कितना आएगा 5.4 केजी, ठीक है। तो 5.4 केजी इसका इंक्रीज हुआ है, हमसे उसी का परसेंटेज पूछा है, by what percent did the weight of Atul increase. So 5.4 जो है वो कितने से बढ़ा है, 18 से बढ़ा है, तो हम लोग इसका क्या करेंगे परसेंटेज निकाल देंगे, अठारह तिया चौवन होता है, यानी 30% आएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है a bank pays 22.5% per annum as interest on its deposits while its charges 25% per annum as interest from its borrower. Question है कि बैंक जो है वो 22.5% जो है वो पर एनम इंटरेस्ट जो है अगर कोई पैसा डिपॉजिट करता है तो उसको पे करती है, लेकिन अगर वो किसी को लोन दे रही है तो उससे जो है 25% जो है उससे इंटरेस्ट ले रही है। तो ये जो डिफरेंस होगा वो बैंक का क्या होगा, अर्निंग होगा। कितने का डिफरेंस आएगा? तो आप बोलोगे सर 2.5 का डिफरेंस आ रहा है। सो ये जो 2.5% का जो डिफरेंस है वो एक्चुअल में बैंक का अर्निंग है। तो यहाँ पे कह रहा है कि if at the end of the year the bank earns रुपीज 15 करोड़, यानी कि 2.5% की वैल्यू गिवन है हमें 15 करोड़ रुपीस। तो 100% का आप निकाल सकते हैं, तो बोलोगे आराम से सर, तो 15 डिवाइड बाई 2.5 इंटू 100 कर देंगे, सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, पच्चीस चौके सौ, पंद्रह चौके साठ होता है, यानी 600 करोड़। तो 600 करोड़ का उसका टोटल क्या हो गया, ट्रांजैक्शन हो गया। सो यानी 600 करोड़ इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, a bowler whose bowling average is 20.85 runs per wicket take 5 wicket for 15 runs. एक बॉलर है जिसका मुझे बॉलिंग एवरेज दिया हुआ है, बॉलिंग का एवरेज दिया हुआ है 20.85, ठीक है, रन्स पर विकेट, मतलब एक विकेट पे कितना रन दे रहा है ये, 20.85 रन दे रहा है, तो ये इसका एवरेज हो गया। नाउ, uh, ये जो है क्या करता है, 5 विकेट लेता है 15 रन पे, जिसके कारण जो इसका जो एवरेज है वो डिक्रीज हो जाता है बाय 0.85 से, मतलब जितना था, अ, 20.85 इसे 0.85 कम हो जाता है, यानी 20 हो जाता है अब average. So the number of the wickets taken by him before the last match, तो लास्ट मैच से टोटल, अ, लास्ट मैच होने से पहले, मतलब लास्ट मैच कौन सा था जिसमें वो 5 विकेट लिया था 15 रन पे, तो इससे पहले तक जो है उसका टोटल विकेट कितना था हमें ये बताइए, मतलब उसने टोटल कितना विकेट लिया था ये बताना है। इस तरह का क्वेश्चन का करने का बहुत सारा मेथड है, लेकिन जो मुझे जो सही लगता है वो ऐसे है, आ, एक हमने लिख दिया विकेट और दूसरा लिख दिया उसका एवरेज। इस वाले लास्ट मैच से पहले वाला जो टोटल विकेट था हमें पता नहीं है, हमने मान लिया टोटल कितना था, एक्स था। नाउ एक्स था उस सिचुएशन में मुझे एवरेज दिया हुआ है यहाँ पे 20.85। नाउ अब क्या है, 5 विकेट उसने अब लिया लास्ट वाले में, तो टोटल जो विकेट सब कितना हो जाएगा, एक्स प्लस फाइव। नाउ इसके कारण जो उसका एवरेज है वो 0.85 घट जाता है, यानी कितना हो गया, 20 हो गया। नाउ यहाँ पे कितना का डिक्रीज है, तो आप बोलोगे सर 0.85 का डिक्रीज है, लेकिन यहाँ पे जो है इंक्रीज हो रहा है, कितना का इंक्रीज हो रहा है, प्लस फाइव का, ठीक है। हम क्या करेंगे, इस प्लस फाइव को ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं, इससे मल्टीप्लाई करते हैं, तो फाइव इंटू ट्वेंटी। नाउ इस x को, ये जो x है ये मल्टीप्लाई होगा इस वाले डिफरेंस से, ठीक है, तो माइनस, ये माइनस है इसलिए माइनस हो गया। x को मल्टीप्लाई करना है हमें 0.85 से, तो ये जो आएगा मेरा वो होगा टोटल रन, यहाँ वाला ये जो 15 रन है वो होता है। नाउ इसे सॉल्व कर दे रहे हैं, कितना आ जाएगा, इधर 100 हो जाएगा, इधर हो जाएगा 0.85 x इक्वल्स टू 15। इसे सॉल्व करेंगे तो x इक्वल्स टू मेरा निकल जाएगा कितना, 100। सो x क्या था, पहले जो विकेट इसने लिया था, हमसे पूछा भी वही था कि पहले इसने कितना विकेट लिया, तो 100 इसका राइट आंसर हो जाएगा।
Question number 24, question number 24 कहते हैं, अब ये देखो ये जो मेथड था इसमें एवरेज वाला, तो ये एवरेज का चैप्टर अगर आपको शॉर्ट ट्रिक से पता है तो जाके आप इजीली इस तरह से समझ सकते हैं, नहीं तो थोड़ी सी दिक्कत होगी। तो आप वीडियोस देख लेना कोई भी एसएससी वाला सिलेबस का, तो आपको ये सारे जो है क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे, वहां पे ये सारे ट्रिक समझ में आ जाएंगे। कोर्सेज भी है Nishant eAcademy ऐप पर, बहुत ही चीप एंड बेस्ट प्राइस में आप चाहें तो आप परचेज कर सकते हैं। बहुत ही जेन्युइन प्राइस है जहां पे आपको सारा पूरा सिलेबस कवर करवाया गया है क्वांट का। क्वेश्चन नंबर 24 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 24 है a water tank is three by fifth full. एक वाटर टैंक है जो तीन बटा पांच भरा हुआ है, ठीक है, एक वाटर का टैंक है जो कितना भरा हुआ है, पूरे का तीन भाग भरा हुआ है, यानी कि थ्री बाई फिफ्थ भरा हुआ है। A pipe A can fill the tank in 15 minutes. एक पाइप ए है जो टैंक को जो है 15 मिनट में भर सकता है। And pipe B can empty it in 10 minutes. और एक पाइप बी है जो उसे एम्प्टी कर सकता है 10 मिनट में। If the both the pipe are open, how long will it take to empty और फिल द टैंक? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। मैंने क्या करा, ए और बी, ए जो है वो 15 मिनट में फिल कर सकता है, बी जो है वो 10 मिनट में कम, मतलब पूरा पानी खत्म कर सकता है। इन दोनों का मैंने एलसीएम ले लिया, 30 हो गया, 15 दूना 30 मुझे यहाँ दिखेगा और 10 तिहाई 30 दिखता है यहाँ पे। तो इसे जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो प्लस टू और माइनस थ्री मुझे माइनस वन मिलेगा, यानी कि, आ, जो एक जो मिनट होगा, एक मिनट में पूरा टंकी जो है वो खाली होने का ये एफिशिएंसी निकल गया। 30 पूरा टंकी था, लेकिन इस 30 का कितना भाग भरा हुआ था, मतलब कैपेसिटी टंकी की कितनी थी, 30, तो इस पूरे 30 का 3/5 भाग जो है पानी था। सो 30 का 3/5 भाग पानी था। इसे जो है वो क्वेश्चन है कि कितने टाइम में ये खाली हो जाएगा, एम्प्टी हो जाएगा, क्योंकि माइनस आ गया तो एम्प्टी वाला पोर्शन जो है वो भारी हो गया। तो यहाँ पे खाली करना है हमें इसे, कितना आ जाएगा, तो 5 से 5 के 30, छह तीन अट्ठारह, सो 18 मिनट में टंकी जो है वो खाली हो जाएगा। नेगेटिव साइन क्या बताएगा कि टंकी जो है वो क्या हो रहा है, खाली हो रहा है, ठीक है। तो जो राइट आंसर होगा वो होगा मेरा 18 मिनट्स। क्वेश्चन नंबर 25 आता है। क्वेश्चन नंबर 25 हमें कह रहा है कि a box measures externally 12 metre long, 9 metre wide, 400 centimetre high. तो 400 सेंटीमीटर चूंकि सब मीटर में है और लास्ट वाला जो है मुझे 1 क्यूबिक मीटर, तो सारा मीटर में हमें कन्वर्ट करना है, ये भी मीटर में है तो मीटर में सबको कन्वर्ट करते हैं। 400 मीटर यानी कि 4 मीटर, तो 4 मीटर हाई है। If the thickness of the wood is 50 centimetre, now जो वुड का थिकनेस है वो है मेरा 50 सेंटीमीटर। 50 सेंटीमीटर का मतलब कितना हो गया, तो आप बोलोगे सर 0.5 कर दो आप। सो ये 0.5 मीटर जो है ये थिकनेस हो गया। So find the weight of the wood, हमें वुड का वेट बताना है। Supposing the one cube metre of wood weighs जो है 0.7 ग्राम। हमें कह रहा है कि एक बॉक्स है, सपोज ये एक बॉक्स है इस तरह का, ठीक है, इस तरीके का हमें एक लकड़ी का बॉक्स मिल जाएगा आपको। सो ये यहाँ पे थिकनेस दिया हुआ है, मुझे सिर्फ समझाना है, नहीं तो ये क्वेश्चन तो इजी है। सो, अब देखो इसका मुझे लेंथ, ब्रेथ और हाइट दिया हुआ है। 12 मीटर लंबा है, 9 मीटर इसका चौड़ाई गिवन है और 4 मीटर जो है ये इसका जो है हाइट है। सो, मैं पूरा का वॉल्यूम निकाल सकता हूँ। तो पूरा का वॉल्यूम में ये जो बीच वाला जो एरिया जो दिख रहा है ये तो खाली होगा, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये छोटा वाला जो बॉक्स आपको अंदर वाला जो इनर वाला जो इसका लाइनिंग दिख रहा है, डायमेंशन दिख रहा है, मुझे इसका वॉल्यूम निकाल के मुझे पूरे वाले से माइनस करेंगे तो मुझे जो है टोटल कितना लकड़ी है वो मुझे पता चल जाएगा। और फिर मुझे वेट निकालना है तो 0.7 ग्राम से मैं क्या करूंगा, उसे फाइनली मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरा आंसर आ जाएगा। करना कैसा है, तो बहुत सिंपल है। मैं क्या करूंगा, 12 इंटू नाइन इंटू फोर करूंगा तो ये मेरा टोटल वॉल्यूम निकल जाएगा, पूरे का वॉल्यूम। अब इसमें से मुझे अंदर वाला ये जो खाली जगह होगा, बॉक्स है चूंकि अंदर वाला तो खाली ही होगा, तो उसे माइनस करना पड़ेगा। तो अंदर वाला कैसे माइनस होगा, तो थोड़ा हौच पौच हो गया, अब मैं आप समझ जाना, यहाँ पे मैं आपको दूसरे कलर से समझा दे रहा हूँ। ये अंदर वाला ये वाला मुझे आ, ये इसका लेंथ होगा, तो ये लेंथ होगा, थिकनेस मुझे गिवन है, थिकनेस कितना है 0.5, तो इधर से 0.5 कम होगा और इधर से ये 0.5 कम होगा, तो 0.5 प्लस 0.5 यानी 1 मीटर जो है ये क्या हो जाएगा, कम जाएगा। तो ना 1 मीटर अगर ये इधर से कमेगा, 1 मीटर कमेगा तो 12 में से एक गया तो 11 होगा, तो 11 मीटर ये लेंथ हो गया। और उसके बाद जो ब्रेथ होगा वो भी मेरा एक कमेगा, तो 9 से अगर एक कमेगा तो 8 हो जाएगा, और फिर इधर कितना है ये 4, 4 से एक कमेगा तो कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा। तो फाइनली मैं क्या करूंगा, पूरे वॉल्यूम से अंदर वाला वॉल्यूम जो है वो मैं माइनस करूंगा तो मुझे लकड़ी का वॉल्यूम निकल जाएगा। और इस पूरे लकड़ी के वॉल्यूम को जब मैं 0.7 ग्राम से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो जो है मेरा टोटल वेट निकल जाएगा बॉक्स का। ठीक है, अब बस इसे सॉल्व करना है, तो अब सॉल्व करते इसे। इन दोनों में से जो कॉमन आएगा मेरा बारह दूना चौबीस इसमें दिख रहा है, आठ या चौबीस इसमें भी दिख रहा है, तो मैंने 24 कॉमन ले लिया। जब 24 कॉमन लेंगे तो बारह दूना चौबीस, नौ दूना अट्ठारह इसमें बच जाएगा और इसमें मुझे 11 बच जाएगा। सो फाइनली 24 और इंटू कितना है 0.7 है। सो ग्यारह, अठारह में से 11 माइनस करेंगे तो 7 बचेगा और फिर यहाँ पे 0.7। नाउ ये जो होगा इसे सॉल्व कर लेते हैं, तो सात सत्ते उनचास हो गया, 49 इंटू ट्वेंटी फोर करना है। सो 49 इंटू ट्वेंटी फोर कितना आएगा, सो, um, नौ चौके छत्तीस हो रहा है ना यहाँ पे, छत्तीस छः हो गया यहाँ पे, और फिर चार चौक सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस मुझे यहाँ दिख रहा है, फिर नौ दूना अट्ठारह दिखेगा और चार दूना आठ और एक नौ दिखेगा। सो नौ आठ सत्रह और फिर नौ एक दस एक ग्यारह हो जाएगा, तो यानी कि one one seven point six gram ये जो है मेरा आंसर आएगा। One one seven point six gram ये जो है ये मेरा राइट आंसर हो गया यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the least, find the least number of complete years in which a sum of money at 25% per, uh, annum compound interest will be more than triple. Question हमें ये कह रहा है कि हमें लीस्ट नंबर हमें बताना है कंप्लीट ईयर का, जिसमें जो एक मनी uh, है, एक जो है मेरा कैपिटल होगा वो 25% पर एनम कंपाउंड इंटरेस्ट के कारण, मतलब इस इंटरेस्ट से जो है वो मेरा कितना हो जाएगा, ट्रिपल हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन को करेंगे कैसे, तो बहुत सिंपल सा है और बहुत इजी से जो है ना ये मतलब तुक्का मार सकते हैं हम लोग और आंसर आ जाएगा। तो मुझे ट्रिपल करना है, है ना। तो अगर मतलब 25% का मतलब क्या होता है, 25%, 25% का मतलब आप बोलेगे सर वन बाई फोर होगा। तो मतलब अगर मेरा सम जो है 4 है तो एक साल में वो कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। नेक्स्ट ईयर में फिर 4 होगा तो वो कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। फिर नेक्स्ट ईयर में 4 हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। चार चौक सोलह, सोलह चौके चौंसठ और इधर पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, तो 64 है। अगर मेरा 3 साल का अगर हम लोग लेते हैं, 3 साल चूंकि ऑप्शन में नहीं है, 5 साल ऑप्शन में है, तो हम लोग पहले 5 साल ही पकड़ते हैं, क्यों 3 साल पकड़े। फिर 4 होगा तो फिर 5 हो जाएगा नेक्स्ट ईयर में, फिर 4 होगा फिर 5 हो जाएगा। ये 5 हमने, मतलब 5 का हमने पकड़ लिया। तो अगर 4 इन सबको अगर मल्टीप्लाई करें तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सोलह चौके चौंसठ और फिर चार चौक सोलह, तो सिक्सटी फोर इंटू अगर हम लोग 16 करेंगे तो मेरा 1024 आएगा। ठीक है, और इधर अगर हम लोग इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस हो जाएगा। छः सौ पच्चीस इंटू अगर हम लोग 5 करने जाएंगे तो मेरा, मेरे को मिलने वाला है 3125, 3125। मुझे ये देखना है कि ये इसका 3 गुना हो रहा है या नहीं, या फिर मोर देन ट्रिपल, मतलब 3 गुना से ज़्यादा होना चाहिए। तो साफ साफ पता चल रहा है 1000 का जो है मेरा 3 गुना 3000 होता है और फिर 24 का 3 गुना 72 होता है, तो 3072 होगा, 3072 से ज़्यादा हो गया यहाँ पे। तो जो राइट आंसर है वो मेरा पहला वाला ही ऑप्शन हो गया। ठीक है, इजी क्वेश्चन था ये। आ, ये तरीका अगर आपको पता नहीं है तो आप जो ट्रेडिशनल मेथड है उससे भी कर सकते हो, लेकिन टाइम फिर ज़्यादा लगेगा। क्वेश्चन नंबर 27 की बात करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 27 है, a merchant purchases a watch for 680, 680 रुपये में एक मर्चेंट जो है एक घड़ी खरीद के लाता है, and fixes its marked price in such a way that after allowing a discount of 15%, 15% का अगर डिस्काउंट दे दिया जाए उसे, he earns a profit of 30%, तो 30% का जो है वो प्रॉफिट जो है गेन करेगा। What is the mark price of the watch?
तो वॉच का मार्क प्राइस बताओ। ये क्वेश्चन जो है बहुत सिंपल, इसका एक फॉर्मूला होता है सीपी और एमपी का। जब भी हमें जो है दो चीजें गिवन होनी चाहिए, एक डिस्काउंट गिवन होगा और प्रॉफिट गिवन होगा। तो इस सिचुएशन में हम लोग क्या करेंगे, सीपी और एमपी का जो रेशियो निकालने का जो तरीका होता है वो होता है 100 से हम लोग डिस्काउंट को माइनस कर देते हैं, और जो एमपी जो मार्क प्राइस होता है उसे निकालने का तरीका होता है 100 में हम लोग परसेंटेज प्रॉफिट को ऐड कर देते हैं। तो 100 से अगर जो डिस्काउंट है, डिस्काउंट कितना है मेरा 15%, इसे हम लोग माइनस कर देंगे, मेरे को कितना आएगा 85 इधर आएगा। नाउ इधर 100 में जो है परसेंटेज प्रॉफिट था 30, इसे ऐड कर देंगे तो 130 हो जाएगा। तो 85 इस टू 130 आ जाएगा, 5 से कैंसिल हो जाएगा सत्रह पचे पचासी, और फिर 5 से ये कैंसिल हो जाएगा पाँच दूना दस, पाँच छः के तीस, तो सेवनटीन इस टू ट्वेंटी सिक्स, ये जो है ये दोनों का रेशियो हो गया सीपी और एमपी का। नाउ क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि जो परचेस कर रहा है मर्चेंट वो 680 रुपए में परचेस कर रहा है, यानी जो सीपी है वो है 680 रुपए, मेरा जो रेशियो है वो 17 आया है, यानी 680 का जो वैल्यू है वो 17 दिया हुआ है। तो मार्क प्राइस हम लोग निकाल सकते हैं 26 से मल्टीप्लाई करके। मुझसे पूछा है मार्क प्राइस, तो आराम से इसे सॉल्व कर लीजिए आप। सत्रह चौके अड़सठ होता है यानी 40, तो 26 चौके कितना हो जाएगा 104, 1040, ये मेरा आंसर होगा, यानी कि पहला वाला ऑप्शन जो है ये राइट आंसर हो गया इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, if A and B are in the ratio of five is to seven, A और बी जो है वो फाइव इज टू सेवन के रेशियो में है and their LCM is 210, और इसका जो एलसीएम है ये है मेरा 210, देन ए माइनस बी का वैल्यू बताओ। ये बहुत सिंपल है, देखो मुझे यहाँ पे फाइव इज टू सेवन जो है ये मेरा दो नंबर का रेशियो दिया हुआ है, so let the two, two number be five x and seven x. तो इसका एलसीएम क्या होता है, तो एलसीएम होगा जो मेरा कॉमन मिल जाता है वो भी, और जो नहीं मिलता है उन सबको मल्टीप्लाई कर दो, तो 5 और 7 और एक्स एक्स कॉमन मिल गया ये, तो इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो मुझे क्या निकलेगा, एलसीएम निकलेगा, जो कि है मेरा 210। एक्स का वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं, सात के इक्कीस हो जाएगा यानी तीस, पाँच छह के तीस हो जाएगा, यानी एक्स का वैल्यू मुझे कितना पता चल गया 6। ना मुझे एक्स का वैल्यू 6 पता चल गया, मुझे ए माइनस बी चाहिए, तो ए है मेरा फाइव एक्स, बी है मेरा सेवन एक्स, माइनस कर देंगे तो माइनस टू एक्स दिखेगा, एक्स की वैल्यू है 2, तो छह दूना बारह माइनस ट्वेल्व दिखेगा, यानी कि जो ऑप्शन सी है वो मेरा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर हम लोग आते हैं 29 पर। क्वेश्चन नंबर 29 हमें कह रहा है in a classroom there are certain number of benches, कुछ बेंचेस की संख्या है, हमें नहीं पता कितना बेंचेस है, मान लेते हैं कितना बेंच है, वाई है। If 5 students are made to sit on a bench, एक बेंच पे 5 स्टूडेंट को अगर बैठाया जाए, Then to accommodate all of them one more bench is needed. तो क्या होगा कि एक और जो है बेंच लगेगा, अ, सब सारे जितने बच्चे हैं उसको बैठाने के लिए। However if 7 students are made to sit on a bench, अगर एक बेंच पे 7 स्टूडेंट करके बैठाया जाए, then after accommodating all of them the space of 3 students is left. मतलब सबको बैठा देने के बाद जो है 3 स्टूडेंट्स की जगह जो है बच जाती है। Then what is the total number of the student in the class? So let the total number of the student in the class be x, ठीक है, और total number of the benches को मैंने मान लिया वाई। ना पहला केस हमें ये कह रहा है कि 5 स्टूडेंट को एक बेंच पे बैठाया गया, तो एक बेंच पे 5 स्टूडेंट को, तो वाई बेंचेस पे 5 वाई स्टूडेंट को बैठाया जाएगा। नाउ 5 वाई स्टूडेंट को जब बैठाया जा रहा है तो एक बेंच जो है कम पड़ जा रहा है, एक बेंच की और ज्यादा जरूरत हो, हो रही है। तो एक बेंच पे कितने बच्चे बैठ रहे हैं? 5 बच्चे, यानी 5 बच्चे और हैं। तो five Y plus five total number of ये क्या निकलेगा स्टूडेंट, जो कि हमने माना हुआ है x. So five Y plus five equals to x, this is equation 1, ठीक है। नेक्स्ट केस आता है, however if the 7 students are made to sit on a bench. अब 7 स्टूडेंट को एक बेंच पे बैठाया जा रहा है, यानी सेवन वाई टोटल स्टूडेंट बैठाया जा रहा है, लेकिन ऐसा करने पे 3 स्टूडेंट की जगह बच जा रही है, यानी 3 स्टूडेंट कम है इससे, ठीक है। तो टोटल ये जो होगा seven Y minus three equals to क्या आ जाएगा, total number of student. This is equation 2। अब इसे सॉल्व करके हम लोग वाई बहुत इजीली निकाल सकते हैं, ठीक है। इधर वाला पार्ट एक्स एक्स मिल गया, इन दोनों को इक्वेट कर देते हैं, तो five Y plus five plus five equals to seven Y minus three. Solve करेंगे तो मुझे टू वाई इक्वल्स टू पाँच तीन आठ दिख जाएगा। सो यानी मुझे वाई इक्वल्स टू 4 दिख गया। तो वाई इक्वल्स टू जब मुझे 4 दिख गया, मुझे एक्स की वैल्यू से मतलब है। अब किसी में भी आप पुट कर दीजिए, मैं पहला वाला इक्वेशन लेता हूँ, इसमें जो है फाइव इंटू वाई की वैल्यू है फोर प्लस फाइव, मैंने पुट कर दिया तो पाँच के बीस, पाँच पच्चीस, ये मुझे एक्स की वैल्यू निकल गई। So total number of students कितने हो गए, 25। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a dealer buys an article at a discount of 25%। एक डीलर जो है 25% के डिस्काउंट पे जो है एक आर्टिकल बाय करता है, खरीदता है on its mark price, mark price पे, okay, and marks it at 20% above the mark price, then he allow a 25% discount on the list price, then his profit percent is. Question हमें ये कह रहा है कि एक जो डीलर है वो एक आर्टिकल खरीद के लाता है 25% डिस्काउंट पे, ठीक है, तो सपोज ये सीपी हो गया, ये मैंने एमपी, ये ऊपर वाले क्वेश्चन जो अभी करा था उसी से मिलता जुलता है। तो हमें सीपी निकालने के लिए क्या करते हैं, हंड्रेड से हम लोग डिस्काउंट को माइनस करते हैं। तो जो डिस्काउंट है वो पच्चीस परसेंट का है, माइनस कर दिया, मुझे मिल गया सेवेंटी फाइव परसेंट। नाउ जो मार्क प्राइस होता है उसे निकालने के लिए जो है हम लोग क्या करेंगे, उसमें जो है हम लोग जो प्रॉफिट परसेंट होता है उसमें हम लोग क्या करते हैं, ऐड करते हैं प्रॉफिट परसेंट को हंड्रेड में। ना यहाँ पे हमें प्रॉफिट परसेंट नहीं दिया है, हमें कह रहा है कि वो क्या करता है, मार्क करता है बीस प्रतिशत बढ़ा के मार्क प्राइस है। तो बीस प्रतिशत बढ़ा के उसे मार्क कर रहा है, यानी अगर सौ अगर होगा मेरा मार्क प्राइस तो उसे बीस परसेंट और बढ़ा रहा है, यानी एक सौ बीस कर रहा है। ठीक है, तो अब जो है ये दोनों कैंसिल हो सकता है। कितना से कैंसिल होगा सर, तो पंद्रह पचास पचहत्तर हो रहा है, पंद्रह से ये कैंसिल हो जा रहा है, पंद्रह पचास पचहत्तर और मेरा पंद्रह अठी एक सौ बीस होता है, फाइव इस टू एट का रेशियो निकल गया। नाउ जो एमआरपी है वो अगर मेरा आठ रुपया है तो जो सीपी होगा वो कितना है, तीन रुपया। नाउ अब जो है वो कह रहा है कि जो मार्क प्राइस इसने डिसाइड करा था एट, इस पे वो पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट देता है। तो आठ का पच्चीस परसेंट कितना होगा, तो आप बोलोगे आठ का फिफ्टी परसेंट चार होगा, उसका भी आधा करेंगे तो मेरा पच्चीस परसेंट निकल जाएगा, यानी दो, पच्चीस परसेंट दो हो गया। तो दो रुपया जो है वो क्या कर रहा है, छोड़ दे रहा है, यानी छह रुपए में उस सामान को बेचा जा रहा है। तो एसपी जो है वो छह रुपया हो गया। खरीदा था कितने में, पांच रुपए में। कितना का प्रॉफिट हुआ सर, एक रुपए का प्रॉफिट हुआ, यानी एक बटा पांच। एक बटा पांच कितना परसेंट होता है सर, बीस परसेंट। तो बीस परसेंट मेरा क्या हो गया, ये इसका आंसर हो गया। क्लियर हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इस तरह का क्वेश्चन एसएससी में बहुत ज्यादा पूछा जाता है ये क्वेश्चन, और ये डिविजिबिलिटी रूल पे बेस्ड है। ठीक है, मैंने अपने कोर्सेज में बताया हुआ है कि डिविजिबिलिटी रूल को किस तरीके से सॉल्व करते हैं, आप यूट्यूब पे मिल जाएगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है यहाँ पे। देखो ये क्वेश्चन क्या है मैं आपको यहीं पे बता दे रहा हूँ, आपको यूट्यूब पे भटकने की भी जरूरत नहीं, बस जो भी बताऊंगा उसे ग्रिप कर लेना, उसे अपने अंदर डाल लेना अच्छे से। यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि if a ten digit number this is divisible by 88 then the value of x plus y is. Now अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि एक नंबर है ये जो कि 88 से डिविजिबल है। 88 का मतलब होता है 8 इंटू इलेवन, ठीक है, यानी ये 8 से भी डिविजिबल होगा और 11 से भी डिविजिबल होगा। तो यानी पे यहाँ पे दो क्राइटेरिया यूज होगा, एक 8 का डिविजिबिलिटी रूल हमें क्या कहता है और दूसरा 11 का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है। नाउ 8 का डिविजिबिलिटी रूल हमें ये कहता है कि जो लास्ट का थ्री नंबर है, जो लास्ट का ये जो थ्री नंबर आप देख रहे हैं सिक्स वाई फोर, ये जो है ये डिविजिबल होना चाहिए एट से। तो नाउ सिक्स वाई फोर को जब मैं एट से डिवाइड करूंगा तो आप सोचो अठी अठी कितना होता है सर, तो चौंसठ होता है, बहुत इजीली हम लोग गेस कर सकते हैं। तो एटी एट एट ज़ा सिक्सटी फोर। ना ये सिक्स से सिक्स तो ये माइनस हो जाएगा, y की वैल्यू इतनी होनी चाहिए जिससे मैं फोर को माइनस करके समथिंग आए यहाँ पे, और फिर मैं इस फोर को यहाँ पे कॉपी करूं तो एट के टेबल से ये समथिंग जो यहाँ पे मुझे दिखेगा ये कैंसिल होना चाहिए। तो आप बोलोगे सर बहुत सिंपल सर लग रहा है, आठ या चौबीस अगर रहता है तो कैंसिल हो जाता है यहाँ पे, ठीक है, ऐसे हम लोग सोच सकते हैं यहाँ पे। ना अगर यहाँ पे टू बचे तो यानी y की वैल्यू क्या होनी चाहिए, सिक्स होनी चाहिए। तो सिक्स से अगर फोर माइनस करेंगे तो मेरा यहाँ पे टू आ जाएगा, और टू से हो जाएगा तो आठ या चौबीस, तीन बार में ये कट जाएगा। सो यानी y की वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ पे, सिक्स आ रही है। हमें ये चीज यहाँ पे पता चल रहा है। नाउ ग्यारह से अब ये डिविजिबल है पूरा का पूरा, so five three two nine x then seven seven six y four. Now this number is divisible by x, sorry sorry this number is divisible by eleven. तो इलेवन से डिविजिबिलिटी रूल हमें ये कहता है कि कोई भी नंबर इलेवन से कैसे डिविजिबल होगा, तो हम इसका ऑड प्लेसेस और इवन प्लेसेस को चेक कर लेंगे। ऑड प्लेसेस मतलब देखो यहाँ पे वन प्लेस पे यानी कि जो वन जो डिजिट है वो फोर है, उसके बाद फिर तीसरे नंबर पे छः है, फिर उसके बाद मुझे सात है, फिर उसके बाद नौ है, फिर थ्री है। इन सबको ऐड करो। सो तो three plus nine plus seven plus six plus four. Now minus करेंगे जो इवन प्लेस है वो सबका नंबर, तो y है, फिर सेवन है, सेवन के बाद मेरा x है, x के बाद मेरा टू है, टू के बाद मेरा फाइव है। नाउ तो y की वैल्यू हमने निकाल ली अभी सिक्स, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये जो y है इसकी जगह पे सिक्स है, और सिक्स के बाद फिर मेरा सेवन है, सेवन के बाद मेरा x है, x के बाद मेरा टू है, टू के बाद मेरा फाइव है। और ये जो माइनस आएगा वो ग्यारह से डिविजिबल होना चाहिए, या फिर अगर ग्यारह से डिविजिबल नहीं है तो ऊपर में जो है मुझे जीरो मिलना चाहिए, मतलब इसको इससे माइनस करके जीरो मिलना चाहिए। ये दो केस है, अगर ये दोनों सेटिस्फाई हो रहा है तब जाके, या फिर दोनों में से एक सेटिस्फाई हो रहा है तब जाके वो नंबर जो है इलेवन से डिविजिबल होगा। अब इधर वाले को ऐड कर रहे हैं तो कितना आ जाएगा, छह चार दस, दस बीस, बीस और फिर नौ कितना हो गया, उनतीस हो गया। तो इधर आ जाएगा मेरा ट्वेंटी नाइन और इधर मुझे मिलेगा ट्वेंटी प्लस एक्स, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, माइनस एक्स मिलेगा और डिवाइड बाई इलेवन। Now twenty nine से ट्वेंटी माइनस करा तो nine minus x by eleven. अब देखो नाइन में एक्स का वैल्यू कुछ भी पुट करो वो इलेवन से डिविजिबल नहीं होगा। नाउ इलेवन से डिविजिबल का दो कंडीशन है, मतलब दो कंडीशन है, मतलब इसे माइनस करने के बाद, मतलब नाइन माइनस एक्स को माइनस करने के बाद हमें एक ऐसा नंबर मिलना चाहिए जो इलेवन का मल्टीपल हो, और साफ साफ पता चल रहा है नाइन से आप कुछ भी माइनस कर लो इलेवन का मल्टीपल नहीं आने वाला, ठीक है। अब दिमाग मत लगाना शुरू कर दें कि x का वैल्यू अगर मैं माइनस में रखूं, जैसे अगर मैं माइनस टू रख लूं तो जो है वो मेरा मल्टीपल हो जाएगा ग्यारह एकम ग्यारह, तो यहाँ पे माइनस में नहीं देख सकते वैल्यू क्योंकि नंबर्स गिवन है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जो दूसरा तरीका है, मतलब मुझे जो है 11 से डिविजिबल होने का जो रूल कह रहा है वो कह रहा है कि ये जो ऊपर का जो न्यूमरेटर है उसकी वैल्यू इतनी होनी चाहिए कि या तो वो 11 से डिविजिबल हो या फिर ऊपर वाले की वैल्यू जीरो हो जाए। तो जीरो आने के लिए x का वैल्यू क्या होना चाहिए, नाइन होना चाहिए। नाइन माइनस नाइन क्या हो जाएगा, जीरो, यानी x इक्वल्स टू क्या होगा, नाइन। तो हमें दोनों का वैल्यू पता चल गया, x मुझे नाइन दिख रहा है और जो y है उसकी वैल्यू हमें दिख गई छः। तो नाइन प्लस छः कितना होता है, नौ छः पंद्रह, सो फिफ्टीन जो है वो मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, question number thirty two. Now question number thirty two हमें कहता है कि Atul bought nine tables and fifteen chairs for rupees twelve thousand. जो अतुल है वो मेरा नौ टेबल प्लस पंद्रह चेयर ये खरीद के लाता है बारह हजार रुपए में, ठीक है। He sold the table at a profit of twenty percent. उसने टेबल को जो है वो बीस परसेंट प्रॉफिट पे उसने बेच दिया और चेयर को जब वो बेचा है तो दस परसेंट का उसे लॉस हुआ है। If his total gain was rupees three hundred, तीन सौ रुपए का टोटल प्रॉफिट हुआ है उसे। तीन सौ रुपए का टोटल प्रॉफिट हुआ है कितने में, बारह हजार रुपए में से। तो बारह हजार का तीन सौ कितना परसेंट होगा, तो ये दस परसेंट हो जाता है बारह सौ। एक परसेंट जो है वो होगा एक सौ बीस, एक सौ बीस गुना दो सौ चालीस हो गया, यानी अप्रोक्सीमेटली नहीं, कंफर्म टू पॉइंट फाइव परसेंट आएगा। तो यानी कि टू पॉइंट फाइव आप ऐसे निकाल सकते हो, इंटू हंड्रेड कर दो, सॉल्व कर दो, कैंसिल कर दो, टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो टू पॉइंट फाइव परसेंट का इधर टोटल उसे क्या हो रहा है, गेन हो रहा है। नाउ एक में उसे प्रॉफिट हुआ था बीस परसेंट, हम लोग एलिगेशन एंड मिक्सचर का रूल लगा रहे हैं यहाँ पे, और जो लॉस हो रहा है वो हो रहा है टेन परसेंट का, ठीक है, बीस परसेंट का प्रॉफिट और दस परसेंट का लॉस, और ओवरऑल इसे टू पॉइंट फाइव परसेंट का प्रॉफिट। आपको एलिगेशन अगर मेथड पता है तो बहुत ईजिली आप इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे माइनस होगा, कितना आ जाएगा सेवनटीन पॉइंट फाइव, और इधर हम लोग माइनस करेंगे तो मेरा कितना हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव, दस माइनस दस करा तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव आ गया। इसे सॉल्व कर देना, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो जाएगा, एक सौ पच्चीस और एक सौ पचहत्तर, सो एक सौ पच्चीस और एक सौ पचहत्तर कितना होता है, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस सत्तर एक सौ पचहत्तर हो जाएगा, फाइव इस टू सेवन आ जाएगा मेरा। तो यानी जो रेशियो है इन दोनों का कॉस्ट का वो फाइव इस टू सेवन है। नाउ सात पाँच कितना होता है, बारह होता है। टोटल जो प्राइस है वो है मेरा बारह हजार, कितना टाइम्स हो गया थाउजेंड, यानी थाउजेंड जो है वो फैक्टर ऑफ मल्टीप्लीकेशन। मुझे टेबल का कॉस्ट कॉस्ट उसने पूछा था, तो जो टेबल है वो पहला वाला था, ये पहला वाला, यानी फाइव को अगर मैं थाउजेंड से मल्टीप्लाई करूं तो फाइव थाउजेंड जो होगा वो मेरा यहाँ पे आंसर आएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है। नाउ क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की बात करें, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है the ratio of the present age of X and Y is five is to nine.
सिक्स इयर्स अगो। तो प्रेजेंट एज जो है वो है मेरा फाइव इज टू नाइन। छः साल पहले सिक्स इयर्स अगो इनका जो एज का रेशियो था वो था three is to seven. What will be the ratio of ages of X and Y after five years from now? अभी से पांच साल के बाद जो है क्या रेशियो होगा हमें वो बताना है। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हो गया। नाउ यहाँ पे जो डिफरेंस है थ्री और सेवन के बीच का वो फोर है, यहाँ पे पाँच चार नौ दोनों का डिफरेंस सेम है सर, तो बहुत ईजी हो गया। यहाँ पे यहाँ का डिफरेंस देखना है कितना हो जाएगा, सात दोनों दो, लेकिन ये जो दो डिफरेंस है, लेकिन हमें बोला कितना का डिफरेंस होना चाहिए, छह साल का डिफरेंस होना चाहिए। फैक्टर ऑफ मल्टीप्लिकेशन दो तिहाई छः यानी थ्री आ गया फैक्टर ऑफ मल्टीप्लिकेशन। तो प्रेजेंट एज पाँच तिया पंद्रह और नौ तिया सत्ताईस हो गया। हमें पाँच साल बाद का निकालना है तो ऐड कर देंगे तो इधर आ जाएगा बीस और इधर आ जाएगा सात पाँच बारह बत्तीस। सो बीस बत्तीस रेशियो निकालने जाएंगे तो फाइव इज टू एट, चार बार में कट जाएगा चार से, मतलब चार पचे बीस और आठ सौ के बत्तीस। सो फाइव इज टू एट जो है यानी पहला वाला जो ऑप्शन होगा वो मेरा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आते हैं हम लोग। नाउ क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन है यहाँ पे three numbers are such that if the average of any two of them is added to the third number, अगर किसी दो नंबर का जो एवरेज होगा उसे उसके साथ अगर मैं तीसरे नंबर को ऐड करूं, then the sum obtained are 155, 120 and 103 respectively. What is the average of the original three number? So जो ओरिजिनल थ्री नंबर का हो, जो थ्री नंबर होगा मुझे उसका एवरेज बताना है। देखो हम मान लेंगे कि जो तीनों नंबर है वो है मेरा x है, y है और z है। ठीक है, तो जो कंडीशन हमें कह रहा है वो कह रहा है कि पहले दो का हम लोग एवरेज है फर्स्ट टू, उसका एवरेज उसके साथ तीसरे वाले को ऐड कर दो। तो पहला केस में आ जाएगा 155, दूसरा जो केस होगा वो y plus z by two कर दिया और इसके साथ हमने x को ऐड कर दिया, तो जो मेरा जो यहाँ पे जो वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा मेरा 120। और तीसरा जो है वो है मेरा, तीसरा कौन सा हो जाएगा, x प्लस z हो जाएगा। सो x प्लस z इसके बाई टू और फिर प्लस यहाँ पे y को ऐड कर दिया तो कितना आ जाएगा 103। ये तीन इक्वेशन है, इन तीनों को अगर मैं सॉल्व करूंगा यहाँ पे तो प्लस टू लेकर के यहाँ पे टू जेड आ जाएगा। सो मुझे दिखेगा यहाँ पे x plus y plus two z equals to एक सौ पचपन इंटू टू करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ दस आ जाएगा। अब सेकेंड केस में क्या है, x plus z plus two y equals to कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस हो जाएगा। और फिर तीसरा वाला जो है वो, वो हो जाएगा मेरा y प्लस z और फिर plus two x equals to कितना हो जाएगा, दो सौ छः। ठीक है, कुछ गड़बड़ हुआ है ना यहाँ पे, ये हो गया मेरा x, x प्लस z और प्लस टू वाई यहाँ पे होगा, और ये जो हो जाएगा ये हो जाएगा मेरा y प्लस z और plus two x equals to कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस हो जाएगा। इन सबको ऐड करेंगे तो मुझे जो दिखेगा वो होगा मेरा four x plus four y plus four z, four x plus four y plus four z equals to, इन सबको ऐड करेंगे कितना आ जाएगा यहाँ पे छः, दो दो चार तीन सात और फिर यहाँ पे चार एक पाँच, यानी सेवन फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। ना फोर कॉमन लेकर के इधर भेज देंगे तो डिवाइड बाय फोर आ जाएगा और फाइनली जो मुझे मिलेगा x plus y plus z equals to seven fifty six by four, four से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा one eight nine. So one x plus y plus z equals to कितना आ गया वन एट नाइन। मुझे इन तीनों का एवरेज निकालना है, डिवाइड बाई थ्री कर दो तो तीन से कटेगा तो कितना आ जाएगा तीन छः अठारह, तीन थ्री के नौ, तीन छः अठारह और तीन थ्री के नौ, यानी सिक्सटी थ्री जो है ये मेरा राइट आंसर हो गया इसका। ठीक है। Now question number thirty five है, the ratio of efficiency of A B and C is five is to eight is to three, मतलब तीन है, एक है ए, दूसरा है बी, तीसरा है सी, तीनों की एफिशिएंसी है five is to eight is to three. Working together they can complete a piece of work in seven days. अगर तीनों मिल के काम करते हैं तो सात दिन में जो है पूरा काम हो जाता है। ये तीनों की एफिशिएंसी है तो टोटल एफिशिएंसी कितना हो जाएगा आठ पाँच तेरह तीन सोलह। नाउ हम लोग जानते हैं कि एफिशिएंसी को यानी कि सिक्सटीन को जब हम लोग टोटल नंबर ऑफ डेज से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो मेरा टोटल वर्क निकल आता है। सो, जो टोटल वर्क है वो हो जाएगा सिक्सटीन इंटू सेवन, कितना आ जाएगा सोलह सत्ते एक सौ बारह। सो वन हंड्रेड ट्वेल्व जो है ये टोटल वर्क है। अब क्वेश्चन ये है कि B and C work together for four days, B और सी दोनों मिल करके यानी ग्यारह चार दिन तक काम किया है तो ग्यारह चौके चौवालीस काम कर लिया ये, तो एक सौ बारह काम था टोटल जिसमें से चौवालीस काम हो गया तो बचा कितना सिक्सटी एट काम। ये सिक्सटी एट काम को कह रहा है कि ए कितने दिन में अकेले कवर करेगा, तो ए की एफिशिएंसी है फाइव, डिवाइड कर देंगे अड़सठ बटा पाँच कितना होता है तेरह पूर्णांक तीन बटा पाँच, ये जो thirteen and three by five days है ये मेरा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर हम लोग आते हैं थर्टी सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर हमें थर्टी सिक्स कह रहा है कि if the diagonal of two squares are in the ratio of seven is to five, diagonal का फॉर्मूला होता है रूट टू इंटू साइड, तो पहला स्क्वायर का जो डायगोनल होगा root two into A one हो जाएगा, दूसरा वाला का रूट टू ए टू हो जाएगा, रूट टू रूट टू ऐसे भी कट गया, A one by A two का जो रेशियो है वो मुझे सेवन इज टू फाइव दिया हुआ है। तो एरिया का रेशियो क्या होगा, तो स्क्वायर कर देंगे तो इधर भी स्क्वायर हो जाएगा, सात का स्क्वायर उनचास और पांच का स्क्वायर कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। सो थर्टी सिक्स का जो है ऑप्शन ए जो है वो मेरा राइट आंसर होगा। थर्टी सेवन की बात करें, कह रहा है कि if a train runs at a speed of 45 kilometre per hour it reaches its destination 15 minutes late. कह रहा है कि 45 किलोमीटर पर आवर का स्पीड से अगर चलता है, 45 किलोमीटर पर आवर का स्पीड से चलता है तो 15 मिनट जो है वो लेट हो जाता है।
ना अगर वो 54 किलोमीटर पर आवर का स्पीड से चलेगा तो वो चार मिनट ही लेट होता है, मतलब दोनों केस में लेट होता है। तो ना जब दोनों केस में लेट होगा तो हम लोग जब मतलब लेट लेट हो या फिर जो है जल्दी जल्दी हो जाए, जल्दी पहुंच जाए, या फिर तो इन दोनों केस में मतलब दोनों सेम होना चाहिए, या तो लेट लेट होना चाहिए या फिर अर्ली पहुंच गया दोनों केस में, तो उस केसेस में हम लोग क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं इधर वाले टर्म को। लेकिन अगर लेट और अर्ली हो, मतलब एक में लेट गया दूसरे वाले में अर्ली चला गया, तो उस केस में हम लोग क्या करते हैं, प्लस कर देते हैं। यहाँ दोनों केस में लेट हुआ है तो माइनस कर देते हैं, पंद्रह में से चार गया तो कितना आ जाएगा, ग्यारह मिनट। फायदा क्या होगा, ये एक ट्रिक है। अब देखो यहाँ पे इन दोनों का एलसीएम 45 और 54, इन दोनों का एलसीएम निकालेंगे, कैसे निकलेगा, तो नौ पचे पैंतालीस होता है और नौ चौके चौवन होता है, यानी कि nine into five into six, ये इसका एलसीएम हो जाएगा। यहाँ पे छः आएगा, यहाँ पे जो है मेरा पाँच आएगा। ना यहाँ पे सिक्स आवर्स लगेगा। ये जो आता है, ये जो एलसीएम होता है, ये होता है टोटल डिस्टेंस, ठीक है, ये टोटल डिस्टेंस होता है। नाउ ये टोटल डिस्टेंस है, इसे टोटल डिस्टेंस को जब हम लोग टाइम से सॉरी स्पीड से डिवाइड करेंगे तो ये जो छः आ गया और यहाँ पे जो पाँच आ गया, ये जो है टाइम है। मतलब एक को छः घंटा लग रहा है, एक को एक टाइम में मतलब 45 किलोमीटर पर आवर का स्पीड से ये डिस्टेंस कवर कर रहा है तो छः घंटे का समय लग रहा है। चौवन किलोमीटर पर आवर का स्पीड से अगर ये डिस्टेंस कवर किया जा रहा है तो पाँच घंटा का समय लग रहा है। डिफरेंस कितना है, एक घंटे का है, लेकिन यहाँ पे जो डिफरेंस है वो कितने का आ रहा है, ग्यारह मिनट का आ रहा है। यानी जो एक घंटे की जो वैल्यू है वो है ग्यारह मिनट। ग्यारह मिनट को अगर हम लोग आवर्स में कन्वर्ट करेंगे तो ग्यारह बटा साठ हो जाएगा, ठीक है। हम इस ग्यारह बटा साठ को क्या कर सकते हैं, डिस्टेंस निकालने के लिए जो है कितना डिस्टेंस होगा, तो nine into five into six से मल्टीप्लाई कर दिया, छः दैया साठ मिलेगा, पाँच दूना दस मिलेगा, ग्यारह नवा निन्यानवे बटा दो, इतना किलोमीटर का ये टोटल डिस्टेंस है। मुझसे पूछा क्या है कि करेक्ट टाइम क्या होगा कवर करने का डिस्टेंस, तो करेक्ट टाइम हम लोग पैंतालीस लेकर के अगर चलें, सो अगर मैं यहाँ पे सॉल्व करके बता दे रहा हूँ इस वाले जगह पे थोड़ा सा, सो टोटल जो डिस्टेंस है 99 बाई टू किलोमीटर और इसे जो है 45 किलोमीटर पर आवर का स्पीड से अगर कवर किया जाएगा, सो डिवाइड बाई 45 होगा, नौ से कैंसिल हो रहा है ग्यारह बार में, नौ पचे पैंतालीस हो रहा है, यानी ग्यारह बटा दस मुझे इतना घंटे का समय लगेगा। ग्यारह बटा दस घंटा मतलब एक घंटा लगेगा और एक बटा दस घंटा यानी छः मिनट लगेगा। सो एक घंटा छः मिनट इधर लग रहा है मेरा। सो एक घंटा छः मिनट, एक घंटा छः मिनट को अगर यहाँ पे एक घंटा छः मिनट को अगर मैं मिनट में कन्वर्ट करना चाहूँ तो एक घंटा यानी साठ मिनट और छः मिनट छियासठ मिनट का समय लगेगा। लेकिन वो बोल रहा है लेट हो जा रहा है, कितना मिनट लेट हो रहा था, पंद्रह मिनट लेट हो रहा था, तो माइनस पंद्रह कर देंगे, तो माइनस पंद्रह करेंगे, इधर एक दिखेगा इधर पाँच दिखेगा, यानी फिफ्टी वन जो होगा वो मेरा राइट आंसर होगा। सो फिफ्टी वन जो है ये इसका आंसर आ जाएगा।
Question number 38, question number 38 कह रहा है हमें a person sell an article at a profit of 20%। एक पर्सन जो है एक आर्टिकल को 20% प्रॉफिट पे बेचता है। If he had purchase it at 15% less, अगर 15% लेस में खरीदा होता और उसे पंचानवे रुपया कम में उसने सेल किया होता, बेचा होता, he would have gain 30%, तो उसे 30% का प्रॉफिट होता। तो बताओ जो है ओरिजिनल कॉस्ट क्या होगा आर्टिकल का। हम मान लेंगे 100 रुपये आर्टिकल का प्राइस था, उसे 20% प्रॉफिट में बेचा है यानी 120 रुपये में बेचा है। ना क्वेश्चन है कि अगर 15% दाम कम होता तो 15% अगर हम लोग दाम कम करें तो यहाँ पे 85 रुपया दाम हो जाएगा उसका, यानी सीपी जो है 85 हो जाएगा। अब 85 में बेचा है और 30% का गेन किया है, सो 85 का अगर मैं 30% निकालने जाऊँ तो मेरा कितना आ जाएगा, 8.5 होगा 10%, आठ दूना सोलह एक सत्रह हो जाएगा, और 17 और फिर आठ, आठ सात पंद्रह, यानी ओवरऑल ऐड करने के बाद कितना आ जाएगा एक सौ दस, one zero, one one zero point five, ये आ जाएगा मेरा टोटल, इतना रुपए में उसे बेचना पड़ेगा। तो कह रहा है कि, अ, जो है वो पहले वाले से sold it at sold it for 95 less, मतलब इससे ये जो है कितना कम है, पंचानवे रुपया कम है, लेकिन यहाँ पे कितना कम आ रहा है, 9.5 कम आ रहा है। सो ये जो 9.5 है इसकी वैल्यू मुझे दी हुई है 95, यानी कितना का फैक्टर हो गया, ये 10 का फैक्टर हो गया। तो मुझसे पूछा है कि जो ओरिजिनल जो कॉस्ट प्राइस है वो बताओ, तो 100 को 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे कितना आ जाएगा सर, 1000 आ जाएगा ये आंसर। ठीक है, क्वेश्चन हम लोग 39 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर हमें 39 कह रहा है कि the difference between the C I and the S I for 2 years is 9। C I और एस आई का 2 साल का जो डिफरेंस है वो 9 रुपया है। हमें सम फाइंड करना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट 15% दिया हुआ है, 15% के अकॉर्डिंग अगर मैं एस आई निकालूं 2 साल का सिंपल इंटरेस्ट तो 30 रुपया निकलेगा, और अगर वही सी आई निकालने जाऊंगा तो 15 प्लस 15, ऐसे निकलता है C I, 15 plus 15 plus 15 into 15 by 100 हो जाएगा। 15 का स्क्वायर होता है two two five, two point two five आ जाएगा यहाँ पे। ओवरऑल यहाँ पे कितना आ जाएगा, 32.25 हो जाएगा। ये मेरा हो जाएगा सी आई। डिफरेंस कितना आ रहा है 2.25 का, लेकिन डिफरेंस जो है वो बोल रहा था कितना रुपए का, 9 रुपए का। तो फैक्टर ऑफ मल्टीप्लिकेशन कितना हो जाएगा, 9 डिवाइड बाई 2.25, मुझे 2.25, और मुझे जो है फाइंड क्या करना था, सम फाइंड करना था। सम यानी मुझे 100% यानी 100 की वैल्यू फाइंड करनी है, बस सॉल्व करना है, आंसर आ जाएगा ये। ठीक है, सॉल्व करते हैं इसे। तो इसे हटाया, यहाँ पे 100 कर दिया, हमें दिख रहा है यहाँ पे पच्चीस चौके सौ होता है, पच्चीस नवा दो सौ पच्चीस होता है, 100 हो जाएगा, यानी 400 रुपया इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, so 400 is the right answer. Question number हम लोग आते हैं 40। क्वेश्चन नंबर 40 की बात करें सो क्वेश्चन नंबर फोर्टी जो है वो हमें फाइंड द इवेल्युएट, हमें इसका इवेल्युएशन पूछा है। तो देखो ये इस तरह का क्वेश्चन जो है ये मेरा आ, जो है क्या कहते हैं इसे हम लोग स्क्वायर रूट वाला जैसा क्वेश्चन है। हमें ये अंदर वाले को, जैसे ये जो पहला पहला मैं समझा रहा हूँ, ये seven plus four root three है, मुझे इसे समथिंग का स्क्वायर में कन्वर्ट करना है। कैसे होगा, यहाँ पे सेवन को मैं बाद में सॉल्व करूंगा, ये जो फोर रूट थ्री है, ठीक है, इसे मैं लिख सकता हूँ two into two into root three, two two ज़ा फोर, फोर रूट थ्री आ जाएगा। नाउ टू ए बी का यहाँ पे मुझे इस तरह से दिख रहा है टू ए बी, तो ऑब्वियस है अगर मैं इसे A square plus B square plus two A B का फॉर्म में लिखूँ, मतलब तरीका ये होता है कि जब भी हमें एक कुछ भी दिया हुआ है अंदर में तो हमें उसे या तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्म या फिर ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है, ठीक है, यही इसका तरीका है। मैं फटाफट आपको करके दिखा दे रहा हूँ, करने जाऊंगा मैं बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, किसी मतलब ये कैसे करते हैं ये बताने में बहुत टाइम लगेगा। आप क्वेश्चन जो है कोशिश करना इसे पकड़ने की, मतलब किस तरह से ये जल्दी हो रहा है। तो यहाँ पे सेवन प्लस फोर रूट थ्री है, मैंने क्या करा, थोड़ा सा मैं इजी वे में समझा रहा हूँ, इसे टू का स्क्वायर करा, ये रूट थ्री का स्क्वायर होगा, तो इन दोनों को सॉल्व करो, देखो मुझे सेवन दिख जाएगा। ये फोर रूट थ्री को मैं लिख सकता हूँ two into two into root three, तो A square plus B square plus two A B मुझे दिख रहा है, इस फॉर्म में दिख रहा है, तो इसे मैं लिख सकता हूँ ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। हमेशा कोशिश ये करनी है कि सबको जैसा मिलेगा उसे इसी तरह से कन्वर्ट करना है। ना यहाँ पे ये रूट दिया हुआ है, ये वाला मेरा रूट है, तो ओवरऑल यहाँ पे रूट होगा, इसका जो सोल्यूशन करेंगे यहाँ पे रूट होगा, स्क्वायर से रूट कैंसिल होगा, तो टू प्लस रूट थ्री मुझे इसका वैल्यू निकलेगा। नाउ जो अंदर वाला है इसे छोड़ दो, इसे भी छोड़ दो, ये एट के साथ जो है मल्टीप्लाई में क्या आएगा, ये आएगा टू प्लस रूट थ्री आ जाएगा। सो यानी आठ दूना सोलह प्लस एट रूट थ्री ये मुझे दिखेगा इतना का वैल्यू, और फिर बाद में क्या है प्लस थ्री, तो ना प्लस थ्री करेंगे तो सोलह प्लस तीन तो छः तीन नौ, नाइनटीन प्लस एट रूट थ्री मुझे ये मिलने वाला है। और फिर उसके बाद फिर मुझे यहाँ पे रूट दिखेगा, यानी इतना का रूट। अब अगेन हम लोग सेम मेथड से वैसे ही करेंगे, तो अगर हम लोग उसी तरह से करने जाएंगे यहाँ पे तो चार चौक सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस, तो हमें यहाँ पे फोर का स्क्वायर और प्लस रूट थ्री का square plus two into four into root three, चार दूना आठ रूट थ्री मुझे इस तरह से दिखेगा इसका रूट, यानी ओवरऑल फोर प्लस रूट थ्री मुझे ये दिखेगा। ना अब इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो मेरा फोर प्लस रूट थ्री दिखेगा और बाहर में है मेरा माइनस रूट थ्री, यानी माइनस रूट थ्री ये वाला, और इतना को जब सॉल्व किए हैं तो मेरे मुझे दिख रहा है यहाँ पे plus four plus root three, इससे ये कैंसिल हो गया, फोर दिखा, फोर का रूट क्या होता है टू होता है, तो टू जो होगा वो मेरा राइट आंसर होगा। नाउ नेक्स्ट जो सेक्शन है वो है मेरा जनरल इंग्लिश का सेक्शन। इसके अंदर दस क्वेश्चन है। पहला जो क्वेश्चन है वो है सेंटेंस रीअरेंजमेंट का। फर्स्ट पॉइंट है P manageable fires in Karnataka's forest. दूसरा है in the past week of November the forest survey of India's FSI fire alert dissemination system has started ringing a warning not just of a small.
आर जो है वो है मेरा but also the fire season which will start in a few months time. और जो एस वाला जो स्टेटमेंट है वो है मेरा a tepid retreating monsoon has set up fire set up fears again of forest becoming tinder boxes. देखो ये वाला एस वाला साफ साफ पता चल रहा है कि ये जो है यहाँ से सेंटेंस स्टार्ट होगा, तो एस से ये स्टार्ट होने वाला है, एस से स्टार्ट होने वाला एक ही है, यानी कि ये नहीं होगा। तो आप इतना सोच के भी कर सकते हैं, लेकिन रिस्क नहीं लेना चाहिए। तो थोड़ा सा और समझते हैं। यहाँ पे देखो नॉट जस्ट मुझे दिख रहा है और यहाँ पे बट ऑल्सो दिख रहा है। नॉट जस्ट या नॉट ओनली बट ऑल्सो, ये हमने ग्रामर में रूल पढ़ा हुआ है। तो क्यू पहले आएगा, आर बाद में आएगा। तो क्यू पहले आएगा, आर उसके बाद आएगा। हमें बस ये देखना है क्यू के बाद आर है कि नहीं, ये है। तो यानी आप ज़्यादा कुछ सोच नहीं सकते हो, दिमाग मत लगाना ज़्यादा, ये सही होगा, आप मार्क कर लेना। ज़्यादा अगर कंफर्मेशन चाहिए एक बार रीड कर लो, स्टेटमेंट सेम आएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 हमें एक सेंटेंस एरर का क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन है I told Josh outrightly. Now outrightly दो तरह से यूज होता है। पहले आउटराइटली जो है वो एक एडवर्ब है, आउटराइट जो है वो भी एक एडवर्ब है, ठीक है। लेकिन जब भी हम लोग आउट राइटली यूज करते हैं तो हमेशा इसके बाद वर्ब आएगा, ठीक है। आउटराइटली के बाद वर्ब आता है, लेकिन अगर हम लोग आउटराइट यूज करते हैं तो इससे पहले वर्ब आता है। क्योंकि यहाँ पे I told जो है वर्ब पहले आ गया है तो आउट राइटली नहीं होगा, आउट राइट होगा। तो इसलिए जो पहला स्टेटमेंट वाला जो मतलब जो फर्स्ट वाला जो है वन वाला पॉइंट, वन वाला लाइन जो समझना है, फर्स्ट पार्ट जो है वो गलत है। क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर 43 आते हैं, हमें जो है करेक्ट स्पेलिंग फाइंड करना है। देखो ये है मेरा अन D I S C E R N I B L Y, undiscernibly, पता नहीं यही प्रोनाउंसिएशन होना चाहिए, अनडिसर्निबली। इसका मतलब जो होता है वो मैं बता देता हूँ, मतलब होता है क्लियरली विजिबल नहीं होना या फिर दिखाई नहीं देना, जो मतलब बहुत रेयर दिखता है उसे हम लोग जो है, या फिर मतलब बहुत अच्छे से नहीं दिख रहा है तो उसे हम लोग कहेंगे अनडिसर्निबली, ठीक है। अब थोड़ा मैं जो है प्रोनाउंसिएशन में कहीं कभी-कभी गलत हो जाता हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपको गलत बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है थोड़ा सा आप एडजस्ट कर लेना। नहीं, कुछ बच्चे हैं जो बार-बार बोलते हैं कि आप जो है आपकी इंग्लिश में स्पीकिंग बहुत ख़राब है, तो कोई बात नहीं, आपका जैसे ही पढ़ाना खत्म होगा मैं उसके बाद एक इंग्लिश स्पीकिंग का कोर्स ज़रूर सीख लूँगा, ठीक है। अगर किसी को इंग्लिश अच्छी आती होगी, जिसकी स्पीकिंग अच्छी होगी, तो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकता है, मैं ट्यूशन लेने के लिए तैयार हूँ उनसे। क्वेश्चन नंबर 44 की बात करते हैं। यहाँ पे hit the road, hit the road जो है इसका मतलब होता है set out a journey, journey start करना, जर्नी बिगिन करना। तो जो बी वाला जो ऑप्शन है टू बिगिन अ जर्नी, ये इसका सही आंसर होगा। नाउ क्वेश्चन नंबर 45 की बात करें, हमें एंटोनिम फाइंड करना है रिट्रैक्ट का। नाउ रिट्रैक्ट का मतलब होता है आ, कोई अगर जैसे कुछ गलत अगर स्टेटमेंट किसी ने दे दिया तो उसे वापस लेना, ठीक है, इसे हम लोग कहते हैं रिट्रैक्ट, विथड्रॉ कर लेना किसी स्टेटमेंट को या एक्विजिशन को, किसी तरह का क्लेम को, या फिर कोई अनजस्टिफाइड क्लेम किया गया है तो उस चीज को वापस लेना, इसे हम लोग कहते हैं रिट्रैक्ट कर लेना। ना इसका अपोजिट क्या होगा कि जिसने जो बात कही है उस पर वो क्या करे, मतलब अमल करे, उसी पे जो है डिगा हुआ रहे, उसी पे उसी को बोले कि नहीं यही जो मैंने कहा है वही सही है। तो एसर्टिव या एसर्ट जो वर्ड होता है वो इसका जो है एंटोनिम हो गया। तो एसर्ट जो होगा, जिसका मतलब होता है जो भी इसने कहा है वो फोर्सफुली जो है उसी को बोलना कि नहीं मेरा मैंने जो कहा है वही सही है, वही सही है, ठीक है। तो एसर्ट जो होगा ये यहाँ पे इसका एंटोनिम हो जाएगा। नेक्स्ट सिनोनिम की बात करें तो पर्नीशियस जो है उसका मतलब होता है हार्मफुल इफेक्ट होना किसी चीज पे, तो डेट्रीमेंटल जो है वो इसका सिनोनिम हो गया। तो याद कैसे करेंगे, डेट्रीमेंटल बहुत कॉमन वर्ड है, बहुत अच्छा वर्ड है। डेट्रीमेंटल जैसे डेटरी जो है वो डॉक्टर से मिलता जुलता है, डॉक्टर जो है वो मेंटल हो गया, ठीक है। Detrimental, doctor mental, mental doctor से अगर इलाज करवाएंगे तो वो हार्मफुल होगा हमारे लिए, ठीक है। तो आप इस तरह से जो है इसे याद कर सकते हैं। अच्छा, अब मैं थोड़ा सा अगर जैसे अगर आपकी इंग्लिश अगर वीक है, स्पेशली जो है वर्ड वाला जो पोर्शन है, क्योंकि एग्जामिनेशन में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको वर्ड्स के ऊपर कमांड होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको यूट्यूब चैनल जो आप देख रहे हैं अभी हमारा, तो इसमें आपको ट्रिक के थ्रू जो है कुछ वीडियोस मिल जाएंगी, कि मतलब कुछ ऐसे पार्ट्स, I think 4 he parts मैंने डाले हुए थे क्योंकि व्यूज उस पर बहुत कम आ रहे थे और जब व्यूज ही नहीं आता है तो फिर काम करने में फिर मज़ा नहीं आता फिर, ठीक है। पैसे के लिए मैं बात नहीं कर रहा, यहाँ पे व्यूज़ की मैं बात कर रहा हूँ। व्यूज़ जैसे अगर 100-200 व्यूज़ होंगे तो फिर जो है फिर काम करने में लगेगा नहीं कि यार कोई मतलब नहीं है, और तो वो बहुत पैसिव जो है रिस्पॉन्स भी दे रहे थे स्टूडेंट, तो इसीलिए जो है मैंने जो है उसे कंटिन्यू नहीं करा। उसके अंदर I think total 100 plus जो है या 100 के आसपास आपको टोटल ऐसे वर्ड मिलेंगे जो बहुत ही निमोनिक फॉर्म में, यानी कि जो है आप ट्रिक के द्वारा जो है कैसे उन सारे वर्ड्स को याद कर सकते हैं वो मैंने बताया हुआ है। आप एक बार वीडियो देखिए, अगर सही लगे तो उसे कंटिन्यू करिएगा। आप कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करके बोल सकते हैं कंटिन्यू करने, तो मैं जैसे ही आपका पेपर हो जाता हूँ, हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, तो मैं उसे कंटिन्यू भी कर सकता हूँ, ताकि आप बाकी एग्जाम्स का प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर सकें। एसएससी का एग्जाम आ रहा है उसमें अपना रिजल्ट अच्छा कर सकें। मैं आपको सारी चीज़ें उसके थ्रू जो है बता दूंगा आगे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम लोग 47 नंबर का क्वेश्चन। 47 नंबर का क्वेश्चन जो है वो हमें अगेन एक एरर डिटेक्शन का क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन है the admission of candidates whose name. अब देखो ये बहुत सिंपल सा है, कैंडिडेट्स यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे नेम दिया हुआ है तो नेम्स हो जाएगा। पहला वाला जो ऑप्शन है या फर्स्ट पार्ट है उसी के अंदर एरर है। नेक्स्ट जो हम लोग आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे हमें वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन फाइंड करना है। Person of a strong conviction और prejudice specially in matter of religion. तो रिलीजन के लिए जो एकदम बिल्कुल टॉलरेंट नहीं होता है, बिल्कुल इंटॉलरेंट बिहेवियर शो करता है, उसे हम लोग बाइगॉट कहते हैं, ठीक है। तो बाइगॉट इसका राइट आंसर होगा।
इसके बाद जो है मेरा एंटोनिम का क्वेश्चन है। एडमोनिश का मतलब होता है किसी को बहुत बुरी तरह से डांटना, रिप्रिमांड करना। तो, तो इसका जो अपोजिट हो जाएगा वो होगा कॉम्प्लीमेंट देना, एक तरह से तारीफ करना। तो जो ऑप्शन जो फोर है वो इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की बात करें तो मर्क्यूरियल जो है इसका मतलब होता है मेरा सब्जेक्ट टू सडन और अनप्रेडिक्टेबल चेंज ऑफ मूड और माइंड। मतलब अचानक से जो चेंज करता रहता है, मतलब किसी का मूड में अगर चेंज हो रहा है, मतलब बार बार जो है मूड कभी गुस्सा, कभी नॉर्मल हो गया, कभी कुछ कभी कुछ, तो उसे हम लोग कहते हैं मर्क्यूरियल। इसका जो सिनोनिम होगा वो होगा फिकल। फिकल का मतलब होता है चंचल टाइप का, जो स्थिर नहीं है। Now next जो सेक्शन है वो है जनरल अवेयरनेस का सेक्शन। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये कह रहे हैं कि जनरल अवेयरनेस जो है उसकी क्लास आप स्टार्ट करिए, जनरल अवेयरनेस का मैराथन क्लास लेकर के आइए। तो अब देखो जितना कम समय बचा हुआ है इसमें जनरल अवेयरनेस कोई छोटा टॉपिक नहीं है, FSSAI role function and initiative की तरह ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर आती है जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है कि कुछ मैराथन क्लासेस में जो है आपका कवर हो जाए। और आप जितना डीप पढ़ोगे उतना मज़ा भी आता है इसे पढ़ने में और उतना अच्छा जो है ग्रिप भी होता है। ठीक है, तो जनरल अवेयरनेस अगर आपका नहीं हुआ है तो कुछ सेलेक्टेड टॉपिक है ट्वेंटी वन डेज वाली स्ट्रेटजीज में, आप उसे ज़रूर कवर करिए। अगर वो भी अगर आप नहीं कर सकते, उतना भी टाइम नहीं है आपके पास, तो आर्ट एंड कल्चर के जितने सारे टॉपिक्स हैं वो आप कवर कर लीजिए। उसकी नोट्स आपको Nishant eAcademy dot in website पे मिल जाएगी एज अ पोस्ट के फॉर्म में। ठीक है, डाउनलोडेबल नहीं है, आप वेबसाइट पे उसे पढ़ सकते हैं, उनसे क्वेश्चंस लड़ेंगे आपके। और इसके अलावा जो है आपका करंट अफेयर्स जो है वो इम्पॉर्टेंट है। करंट अफेयर्स में चार मंथ्स के करंट अफेयर्स सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और वो है मेरा सितंबर से लेकर के दिसंबर तक का। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये चार मंथ्स के करंट अफेयर्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे आपको स्टूडेंट या टीचर्स आपको ऐसे भी होंगे जो आपको कहेंगे कि जनवरी, फरवरी और इवन जो है मार्च का भी कर लें आप, तो नहीं, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों नहीं है, इसके दो रीज़न है। पहला रीज़न ये है कि पेपर जो है वो आपका ये अभी ये फर्स्ट नहीं हो रहा है, इससे पहले जो है पहले वाला जो पोस्टपोन हुआ था उस समय आपका एडमिट कार्ड आ गया था। जनरली कोई भी बॉडी ये करती है कि एडमिट कार्ड आने से पहले तक पेपर डिसाइड हो जाता है। नाउ लीक करने का, पेपर लीक करने का अभी तक कोई भी इशू नहीं हुआ है, या दिमाग में या कान में अभी तक किसी भी टीचर्स के कान में ये बात नहीं गई है कि पेपर जो है लीक हो गया है FSSAI का, ऐसा कुछ नहीं हुआ है।
तो 99.99% चांसेस है कि दिसंबर तक के ही करंट अफेयर्स आपसे पूछे जाएंगे। ना पीछे कहाँ तक जाना है, मतलब दिसंबर से आगे नहीं आना है आपको, ये कंफर्म है। लेकिन अगर आपका सारा कवर हो गया, आपके पास कुछ करने के लिए नहीं है, तो आप जनवरी फरवरी मार्च का भी कर सकते हैं। लेकिन जहां पे आपका बहुत सारा सिलेबस अभी बचा हुआ है, आपको समझ में नहीं आ रहा अब क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े, तो गलती से भी जनवरी फरवरी मार्च का करंट अफेयर मत करना 2022 का, मतलब समझदारी नहीं है ये। बाकी अब आप समझो आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, हम सिर्फ समझा सकते हैं, आपको सही गाइडेंस ही दे सकते हैं ना। पीछे कहाँ तक का करना है ये कोई डिसाइड नहीं कर सकता, ये कोई नहीं बता सकता है कि आप सितंबर तक कर लेंगे तभी जो है आपका, या फिर जो है एक साल तक का कर लेंगे तभी वहीं तक आपको पूछेगा, उससे ज्यादा नहीं है। पीछे आपको कहीं से भी पूछ सकता है। बॉडी जनरली करंट अफेयर्स में ही, कोई भी बॉडी जो एग्जामिनेशन बॉडी होती है वो करंट अफेयर्स में उनके पास एज होता है। करंट अफेयर्स जो है अगर किसी भी एग्जाम में देखा जाए तो वो लास्ट टू इयर्स के अंदर वो पूछती है। यूपीएससी की बात करें तो यूपीएससी कभी-कभी 18 से क्वेश्चन उठा के दे देता है, चाहे वो ईपीएफओ का एग्जाम हो, चाहे एपीएफसी का एग्जाम हो, चाहे सीएससी का एग्जाम हो, ठीक है, सीडीएस का एग्जाम हो। कभी-कभी जो है मतलब अगर 2022 में अभी पेपर हो रहा है तो ये जरूरी नहीं कि 2000 वो 21 से ही क्वेश्चन पूछेगा, वो 2019 से भी पूछता है, 2018 से भी पूछता है, 2017 से भी कभी-कभी पूछ लेता है। तो ऐसा यूपीएससी करता है। FSSAI अभी तक उसने ऐसा नहीं करा है, इसीलिए जो है मैंने आपको जो करंट अफेयर्स दिया हुआ है अपने कोर्स में सिर्फ चार महीने का दिया हुआ है, सितंबर से लेकर के दिसंबर तक। इतना मस्ट है, इतना आप अच्छे से कर लीजिए। इतना करने से आपके श्योर हैं कि पांच क्वेश्चंस में से तीन चार क्वेश्चंस आपके लड़ जाएं। अगर मेरा मेरी किस्मत अच्छी रही तो चार क्वेश्चंस तो पक्का लड़ जाएंगे, अगर किस्मत बेकार रहेगी तो दो तीन ही लड़ेंगे। तो एटलीस्ट दो तीन तो हुआ ना आपका चार मंथ का पढ़ के। आप ये समझदारी कहाँ है, दो तीन क्वेश्चंस कवर करने के लिए आप पूरा जो है पिछले का डेढ़ साल का करंट अफेयर्स उठा के पढ़ोगे, उसमें भी कितना याद रहेगा कितना नहीं रहेगा, एक प्रेशर रहेगा, इसमें कोई समझदारी नहीं है सर, अब लीव कर दीजिए उसे, ठीक है। ये तो समझाना था मुझे, करंट अफेयर्स से रिलेटेड बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, आपको कम कम से कम पाँच छः क्वेश्चंस आपके लड़ेंगे एग्जाम में आएंगे, मतलब आर्ट एंड कल्चर के। तो आर्ट एंड कल्चर के कहाँ से पढ़ने हैं तो वो मैंने आपको बेस्ट सोर्स बना, बता दिया है। आप मेरे साइट पे चले जाइए, मैंने FSSAI की ही अकॉर्डिंग वहाँ पे क्वेश्चंस और मतलब जो टॉपिक्स हैं, अलग अलग टॉपिक्स आर्ट एंड कल्चर के, वो वहाँ पे मैंने एज अ पोस्ट फॉर्मेट में मैंने आपको मेंशन करी हुई है, आप वहाँ से रीड करिए, आपको वहाँ उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा। नाउ इसके अलावा अगर आप एक्स्ट्रा कुछ करना चाहते हैं तो पॉलिटी जरूर कर लीजिएगा, पॉलिटी के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इकोनॉमिक्स मत करिएगा, इकोनॉमिक्स से क्वेश्चंस बहुत कम चांस है, रेयर चांस है कि आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। और बाकी और क्या क्या टॉपिक आपको कवर करना चाहिए वो 21 डेज स्ट्रेटजी वाली एक वीडियो है Nishant eAcademy YouTube channel पे, आप वहां पे जाइए, आपको वहां पे जो जनरल अवेयरनेस के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे, वो अगर कर सकते हैं तो आप कर लीजिए।
नाउ अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, चूंकि जनरल अवेयरनेस है, बहुत डिटेल में हम भी करवाने का समय नहीं है, तो मैं आपको सिर्फ आंसर और उससे रिलेटेड फैक्ट्स बता दूंगा। इसके अलावा जो कंप्यूटर है और FSSAI का, ये हमने लगभग लगभग में बहुत अच्छे से कवर करा हुआ है, तो बहुत डीप डेप्थ में हम बताने वाले नहीं हैं, वो भी मैं आपको सिर्फ उसके जो सही आंसर्स है वो भी बता दूंगा। ना बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं बार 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 एक ही क्वेश्चंस, चाहे वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ रहे हैं, चाहे वो ऐप के अंदर चैट सेक्शन में पूछ रहे हैं कि टोटल सबज्यूम्ड लॉ कितने हैं। तो आपने कहाँ से पढ़ा है मुझे कोई आइडिया नहीं है, ठीक है, लेकिन मैं दोबारा आपको अभी बता रहा हूँ, क्योंकि चूंकि बच्चे बहुत सारे देखते हैं ये, और जो देख रहे हैं ये पूरा मॉक टेस्ट का का सॉल्यूशन, तो वो थोड़ा सीरियस है एग्जाम के लिए। तो total subsumed law total eight number में है। आपको जो सेवन जो बताया गया है उस सेवन में एक इंक्लूडेड नहीं है, वो है मिसलेनियस से रिलेटेड एक एक्ट है, वो इंक्लूड नहीं करा गया है। बहुत सारे बच्चे ये कह रहे हैं कि सर FSSAI के साइट में साथ ही मेंशन है। आप साइट के अंदर कहाँ देख रहे हो वो इंपॉर्टेंट है। आपको एक्ट के अंदर जाना है, जो एफएसएस एक्ट 2006 है उसे खोलना है। आप वहां पे जाके चेक करिए, अगर नहीं मिलेगा तो जो है फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन FAQ, ठीक है, FAQ FSSAI act, ये आप गूगल करिएगा तो डायरेक्ट आपको एक FSSAI का एक पीडीएफ मिल जाएगा, जिसके अंदर उसने इंपॉर्टेंट FAQ के क्वेश्चंस डाले हुए हैं। ये FSSAI की ही मैं बात कर रहा हूँ, किसी और मतलब इधर उधर का कोई, ये नहीं कि कोई भी बंदा बना करके डाल दिया हो, ऐसा नहीं है, FSSAI ने ही डाला हुआ है। तो उसमें साफ साफ उन्होंने मेंशन करा हुआ है कि टोटल जो सबज्यूम्ड लॉ है वो एट है, और कौन कौन से लॉ है वो भी उन्होंने मेंशन करा हुआ है। मैंने अपने ई बुक के अंदर भी मेंशन करा हुआ है कि टोटल एट लॉ है जो सबज्यूम करे गए हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गलती मत करना इसमें, ठीक है। साथ जबरदस्ती रट्टा मार करके बैठे हो कि एकदम कसम खा करके बैठे हो कि नहीं मुझे साथ ही सही करना है, तो फिर कुछ नहीं करा जा सकता फिर उसका, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं इसे। क्वेश्चन नंबर 51 है यहाँ पे, which of the following is called the store house of the world art collection. जो इसका राइट आंसर है वो है मेरा सलार जंग म्यूजियम। कहाँ पे है ये? हैदराबाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आते हैं, 52 नंबर का क्वेश्चन है, which language is spoken by the people of Lakshadweep. Lakshadweep में के लोगों के द्वारा कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है? तो मलयालम इसका राइट आंसर है। अब ये जो क्वेश्चन है ये आपका आर्ट एंड कल्चर का ही टॉपिक से उठाया हुआ है, जहाँ पे लैंग्वेज का एक टॉपिक है वहां से ये क्वेश्चन कवर है। क्वेश्चन नंबर 53 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 53 है, what was the damage done by the Ryotwari system in Madras presidency.
Zamindar didn't collect revenue properly, ये इसका राइट आंसर होगा। इसका सॉल्यूशन जो है वो मैंने आपको एफ एस एस, ये एक्चुअली प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, 2019 के पेपर में इसे कवर करा गया है, मतलब 2019 का जो FSSAI का जो क्वेश्चन था उसके अंदर ये पूछा गया था। ठीक है, तो जो क्वेश्चन जो आपको मॉक टेस्ट के अंदर अवेलेबल है आप वहां पे जाकर के चेक कर लेना, आपको सोल्यूशन इसका मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 54 की बात करें, which amendment to the constitution allowed the right to education to waive the non detention policy in India. जो राइट आंसर है वो है मेरा 2018। क्वेश्चन नंबर 55 हम लोग कह रहे हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर 55 है, what is the main focus of the 103rd amendment of the Indian constitution. 103 number का जो संशोधन था कॉन्स्टिट्यूशन में, भारतीय संविधान में, उसका मेन फोकस क्या था? सो, उसका मेन फोकस था कि नौकरियों में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए एक अलग कोटा जो है वो प्रदान करना। So there will be a separate quota of economically weaker section in the job. ठीक है, किसने करा था? नरेंद्र मोदी के टाइम पे ये हुआ है। क्वेश्चन नंबर 56 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है which region of India has the best conditions for growing wheat, cotton and sugar cane. तो गुजरात, उत्तर प्रदेश एंड पंजाब, ये इसका राइट आंसर है। 57 नंबर क्वेश्चन की बात करें, ये कह रहा है कि what is the role of the legislative assembly, legislative assembly का क्या रोल होता है? तो ऑप्शन बी देखो यहाँ पे, negotiation with the government for development, funding and support, ये इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर हम लोग 58 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 58 हमें कह रहा है कि which crop is specially promoted by the National Research Centre of Spice since 1986। Cardamom इसका राइट आंसर है, इलायची। ये भी जो है 2019 के पेपर में पूछा गया था क्वेश्चन FSSAI का। क्वेश्चन नंबर 59 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि which agency is not under the right to information. कौन सी एजेंसी जो है वो राइट टू इंफॉर्मेशन के अंदर नहीं आती है? तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, ये इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 60 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 60 जो है वो है the maximum number of nominated members of Lok Sabha. Now nominated number जो है लोकसभा के अंदर वो सिर्फ दो होते हैं, तो दो इसका राइट आंसर होगा। 61 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 61 है Almatti dam project on Krishna river was an issue between which state. तो कर्नाटका और आंध्र प्रदेश के बीच जो है ये इशू चलता रहता है हमेशा, तो जो पहला वाला जो ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, वो मेरा राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 62 है the Suri king was defeated, the Suri king dash was defeated by Humayun in the to regain his kingdom. जो सूरी किंग जो है वो सिकंदर सूरी था, वो जो है हुमायूं के द्वारा जो है डिफीट हुआ था, तो सिकंदर सूरी जो है वो मेरा राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन 63 नंबर का क्वेश्चन है, shifting cultivation is also known as jhum. झूम कृषि कहते हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन को। क्वेश्चन नंबर 64 की बात करें, ये है who decided on the issue related to the disqualification of the of a member of Lok Sabha under the 10th schedule. Question ये कह रहा है कि जो टेंथ शेड्यूल है, दसवीं अनुसूची के तहत लोकसभा के सदस्य को अयोग्यता से संबंधित मुद्दों पर कौन निर्णय लेता है, मतलब कौन जो है डिस्क्वालिफिकेशन जो है वो डिसाइड करता है। जो राइट आंसर है वो है मेरा स्पीकर ऑफ लोकसभा, तो स्पीकर जो है ये इसका राइट आंसर होगा। 65 नंबर का क्वेश्चन है, Asian Games also known as Asiad is a multi sport event held every dash years among the athletes from all over the Asia. तो क्वेश्चन है जो एशियाड गेम्स है वो कितने साल के इंटरवल पे होता है, तो जो राइट आंसर है वो है मेरा 4 इयर्स, 4 साल के इंटरवल पे ये होता है। 66 नंबर का क्वेश्चन है, dash built the world famous Harmandir Sahib popularly known as the golden temple of Amritsar या इन अमृतसर। तो अमृतसर में जो गोल्डन टेम्पल है उसका जो है जो ब्यूटिफिकेशन वाला जो काम था वो तो रंजीत सिंह ने करा था। ये क्वेश्चन है कि इसे बनाया किसने था, ठीक है। तो गुरु अर्जन देव ने जो है हरमिंदर साहब जो गुरुद्वारा है या गोल्डन टेम्पल है अमृतसर के अंदर उसे जो है बनाया था। इसका जो गोल्डन जो ब्यूटिफिकेशन है, आप देखोगे गोल्डन जैसा जो गोल्ड जैसा जो दिखता है वो जो है रंजीत सिंह ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आते हैं, क्वेश्चन नंबर 66 है, during whose reign did the Chinese traveller Hiuen Tsang visit India. तो हर्षवर्धना के टाइम में ये भारत आया, तो हर्षवर्धना इसका राइट आंसर होगा। 68 नंबर का क्वेश्चन है, who is the chairman of the Defence Research and Development Organisation. आप याद रखना इंस्टीट्यूशनल एंड ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन आएगा, तो यहाँ पे वही उसी का क्वेश्चन मेंशन करा गया है। मतलब आप अगर मॉक टेस्ट जो LIVE MOCK TEST मैंने 3 लिए हुए हैं उसे अगर आप अच्छे से एनालाइज करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके का लेवल होगा एग्जाम में, किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, किस तरीके से आपके मार्क्स आ रहे हैं और क्या कहाँ कहाँ आपको इम्प्रूवमेंट करना है आपको अपने स्कोर बढ़ाने के लिए। इसका जो राइट आंसर है वो है मेरा डॉक्टर जी सतीश रेड्डी, तो ऑप्शन बी जो है ये इसका राइट आंसर होगा। 69 नंबर का जो क्वेश्चन था वो है मेरा Ministry of Information and Broadcasting has created a single window filming mechanism along with which ministry. Question यहाँ पे ये कह रहा है कि जो इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री है उसने जो है एक सिंगल विंडो विंडो
फिल्मिंग मैकेनिज्म जो है वो जो है किस मिनिस्ट्री के साथ मिलकर के बनाया है? तो जो राइट आंसर है वो है मेरा ministry of railway. Question number 70 है, which organisation released a report titled sustainable urban cooling handbook. ठीक है, ये जो है ये करंट का क्वेश्चन है, राइट आंसर है मेरा यूएनईपी। नेक्स्ट जो सेक्शन है वो है मेरा कंप्यूटर लिटरेसी का सेक्शन। इसके अंदर टोटल 25 क्वेश्चन है, सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं आपको पहले करवा रखे हैं मैंने। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो कंपाइलेशन की वीडियो जरूर देख लीजिएगा, आई आइकन पर क्लिक करके या फिर चैनल पर जाकर के देख लीजिएगा। और उसी तरह से FSSAI का भी आपको एक कंपाइलेशन मिलेगा जिसमें 150 के आसपास क्वेश्चंस जो है मैंने करवाए हैं। कंप्यूटर वाला जो सेक्शन है उसमें आई थिंक 225 के आसपास क्वेश्चन है या उससे भी ज़्यादा है। तो ये दोनों वीडियो जो है पेपर से पहले देख करके जरूर जाना है, इसे क्वेश्चंस जो है डायरेक्टली हिट होंगे आपके एग्जाम में। ठीक है, कंप्यूटर लिटरेसी का जो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, कह रहा है कि the first step in the transaction process processing cycle is, ये एकदम रटा जाना चाहिए अभी तक, डाटा एंट्रीज का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आते हैं 72 नंबर का क्वेश्चन, कह रहा है you can add a hyperlink to your worksheet by pressing. अगर हमें हाइपरलिंक अगर हमें ऐड करना है तो हम लोग कंट्रोल प्लस के यूज करते हैं, तो ये इसका राइट आंसर होगा। 73 नंबर का क्वेश्चन है, thesaurus tool in M S Word is used for synonyms and antonyms, इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 74 की बात करें हम लोग, क्वेश्चन नंबर 74 है a character that is raised and that is raised and smaller above the baseline, example a to the power n is known as, इसे हम लोग कहते हैं सुपरस्क्रिप्ट कहते हैं, समथिंग का पावर समथिंग, ये सुपरस्क्रिप्ट कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 75 नंबर का क्वेश्चन, हमें ये कह रहा है which shortcut key inserts a new slide in the current presentation. जो करंट प्रेजेंटेशन है उसमें अगर हमें न्यू स्लाइड ऐड करना है तो कंट्रोल प्लस एम का हम लोग यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 76 हमें कहता है to start slide show of a presentation we do. अगर हमें स्लाइड शो स्टार्ट करना है तो हम लोग F5 की को जो है अगर हम लोग दबाना चाहें तो वो प्रेस कर सकते हैं। From slide show menu choose the view option, ये भी सही है। तीसरा जो है मेरा clear slide show icon present in the status bar, all of the above, इसका राइट आंसर होगा। 77 नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पे, who invented the electronic mail, Ray Tomlinson जो है ये इसका राइट आंसर है। 78 नंबर का जो क्वेश्चन है वो है मेरा to communicate with the mail server the mail reader uses a special language called, protocol कहते हैं इसे हम लोग, तो प्रोटोकॉल इसका राइट आंसर होगा। 79 नंबर का क्वेश्चन है which type of template is not present in Google Docs. Google Docs में किस तरह का जो टेम्पलेट है वो प्रेजेंट नहीं होता, सीवीज, लेटर, पर्सनल सारे जो है होते हैं, तो नन ऑफ द अबव इसका राइट आंसर होगा।
टेम्पलेट एक बार गूगल डॉक्स का टेम्पलेट जरूर चेक करके जाना। कैसे करोगे, बहुत सिंपल है। आपने क्या करा, गूगल वाला जो ब्राउजर है वो ओपन करा, यहाँ पे आपको इस तरह से डॉट दिखेगा, उस पर क्लिक करना तो एक इस तरह से बॉक्स खुलेगा, उसमें आपको जो है गूगल डॉक्स, डॉक्स के नाम से एक जो है ऐप होगा, आप उस पर क्लिक करना। अगर आपने ऑलरेडी लॉगिन करा हुआ है गूगल या फिर गूगल का अकाउंट बना हुआ है तो ये आपका गूगल डॉक हो जाएगा। जैसे ही गूगल डॉक ओपन होगा तो वहाँ पे कुछ टेम्पलेट्स जो हैं वो गिवन होंगी, वो टेम्पलेट्स के नाम जो है एक बार जरूर देख लेना, आपसे पूछ सकता है कि कौन सा टेम्पलेट होता है, कौन सा टेम्पलेट नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Facebook is owned by which company. याद हो जाना चाहिए ये सब क्वेश्चन, ठीक है। मेटा इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 81 की बात करें, which social media application for posting a question directly to the expert is. बहुत अच्छा जो है ये सोशल मीडिया एप्लीकेशन है, बहुत सारे टीचर्स यहाँ पे जुड़े हुए हैं। कोरा इसका राइट आंसर है, ठीक है। मैं अभी तक नहीं गया हूँ यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 82 की बात करें, which social network doesn't provide users with selfie filter. Selfie filter जो है वो कौन सा जो है सोशल मीडिया नेटवर्क है वो प्रोवाइड नहीं करता है। ट्विटर इसका राइट आंसर है, जिसे हम लोग माइक्रो ब्लॉगिंग ऐप भी कहते हैं। ये ध्यान रखना, ट्विटर से क्वेश्चंस रहने के चांसेस हैं, ठीक है। हमेशा न्यूज़ में रहता है ये। अभी रिसेंटली जो है ट्विटर के ऊपर कुछ बैन वैन का कुछ चला हुआ था, मतलब 21 में चला हुआ था, तो उसके कारण जो है क्वेश्चन पूछा जा सकता है इससे। 83 नंबर का क्वेश्चन है, which social network doesn't allow you to post photos via desktop computer. Desktop वाला जो वर्जन होता है उससे हम लोग स्टोरी वगैरह सब नहीं बना सकते। इंस्टाग्राम इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 84 की बात करें हम लोग, क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है कि the quickest and easiest way in Word to locate a particular word or phrase in the document is use is to use the dash command. Find हम लोग फाइंड से हम लोग वो काम करते हैं कि कोई भी वर्ड वगैरह सबको लोकेट करना है तो फाइंड कमांड हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंक ईमेल को हम लोग स्पैम कहते हैं, तो स्पैम जो है वो राइट आंसर होगा। 86 नंबर का क्वेश्चन हमें ये कह रहा है कि block, arrow, stars and banners and call outs are the example of auto shape category. इसका राइट आंसर होगा यानी कि ऑप्शन बी। 87 नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पे, which of the following document is used to ensure that a specific quantity of product will be delivered at a specific time period and a specific price. Sale quotation इसका जो है ये राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आते हैं, Question number 88, question number 88 कह रहा है कि when a group of computers is connected together in a small area without the help of telephone lines it is called local area network, LAN, जो हम लोग नेट, जो इंटरनेट जो है वो हम लोग यूज करते हैं इसके, इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीएम का फुल फॉर्म क्या है? एब्रीविएटेड फॉर्म जो है वो है मेरा ऑटोमेटेड टेलर मशीन, यानी कि ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 90 की बात करें वो है dash allows user to access accounts and pay bills, तो ई कॉमर्स इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 91 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है कि icons are dash command, icons जो है वो एक पिक्चर कमांड है, तो पिक्चर इसका राइट आंसर होगा। 92 की बात करें, our digital signature is applicable for which crypto system, जो कह रहा है कि जो डिजिटल सिग्नेचर है वो जो है किस तरह का क्रिप्टो सिस्टम पे वर्क करता है या फिर किस तरह का क्रिप्टो सिस्टम वाला एप्लीकेशन है, तो असिमेट्रिक की जो है उसके ऊपर वर्क करता है, तो असिमेट्रिक की सिस्टम के ऊपर ये वर्क करेगा। तो, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है यहाँ पे, अ, we can save and protect the workbook by, हम लोग जो है, अ, सेव और वर्कबुक को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। एक्सेल का ये क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है राइट रिजर्वेशन पासवर्ड, ये सही होगा, पासवर्ड जब हम लोग डाल देते हैं, प्रोटेक्शन पासवर्ड है, read only recommendation, read only recommended होगा, any of the above, any of the above जो है ये इसका राइट आंसर है। ये एक मिक्स क्वेश्चन था जिसमें जो डिजिटल सिग्नेचर और एक्सेल दोनों का मिक्स फॉर्म है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 94 नंबर का जो क्वेश्चन है वो हमें कह रहा है कि what happens when dollar sign are entered in the cell address like this. तो वो क्या करता है, वो फिक्स कर देता है, तो absolute cell address is created होगा, तो ये जो है ये इसका राइट आंसर होगा। 95 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 95 हमें कह रहा है कि what are the tabs that appear at the bottom of each workbook called. Sheet tab, simple है, इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट है FSSAI role function and initiative. पहला क्वेश्चन है the colour code for the safe for the food safety display board on a restaurant is purple, ये इसका राइट आंसर होगा। 2019 का ये क्वेश्चन है। 97 नंबर का क्वेश्चन है name the book, name of the book which contains nutritious food habit in younger या लोअर एज। तो याद हो जाना चाहिए, येलो बुक है ये सब, ये सब इजी क्वेश्चंस है और डायरेक्ट हिट होंगे, मतलब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब। 98 नंबर का क्वेश्चन आते हैं। 98 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि as per the FSS regulations displaying FSSAI licence और registration number at food premises is. तो ये क्या है, अब मैंडेटरी हो गया, अनिवार्य हो गया, तो मैंडेटरी हम जो है उसको टिक लगाएँगे। क्वेश्चन नंबर 99 है, कह रहा है यहाँ पे The provision of single window system for applying for import clearance is called, ये भी 2019 का क्वेश्चन है। स्विफ्ट इसका राइट आंसर होगा। स्विफ्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो लोग C F S O and T O का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो स्विफ्ट पढ़ के जाएं बहुत अच्छे से, इससे क्वेश्चंस लड़ेंगे। 100 नंबर वाला जो क्वेश्चन है वो है a provisional NOC is granted to an imported food consignment without waiting for the lab analysis report if the food requires specific storage condition. ये इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, ये जो है मैंने इंपोर्ट वाला जो टॉपिक जो कवर करा हुआ है उसमें आपको मिल जाएगा। अगर आपने जो है ई बुक नहीं परचेज करी हुई है तो आपको इंपोर्ट वाला जो एक सेक्शन है वो Nishant eAcademy dot in website पे भी मिल जाएगा, आप वहां से भी इसे रीड कर सकते हैं। इंपोर्ट कर लेना, कुछ अच्छे क्वेश्चन इससे पूछ सकता है वो। 101 नंबर का क्वेश्चन है, imported food samples are sent to NABL accredited laboratories when. तो एक्रेडिटेड लेबोरेटरीज को हम लोग जो इंपोर्टेड फूड सैंपल है वो कब सेंड करा जाता है, तो the sample are tested for the first time. जब पहली बार जो है अगर सैंपल को टेस्ट करा जा रहा है तो हम लोग एनएबीएल को सेंड करते हैं चीज़ों को। एनएबीएल भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है हर पोस्ट के लिए, इसे अच्छे से करके जाना। फूड सेफ्टी ऑन व्हील्स, ठीक है, ये टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में भी है, इसे भी करके जाइएगा, इससे भी क्वेश्चंस पूछेगा। एक क्वेश्चन तो श्योर शॉर्ट है, उससे लड़ेगा आपका। नेक्स्ट 102 नंबर का जो क्वेश्चन है वो है मेरा फॉस्टेक। फॉस्टेक एम्स टू, फॉस्टेक का जो एम है वो क्या है? पहला ऑप्शन है ensure availability of the wholesome food, दूसरा ऑप्शन है जो है train at least one person in the food business to ensure the food safety. वो इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है ट्रेन करना जो है फूड बिजनेस ऑपरेटर्स, जो एब्यूज है फूड बिजनेस ऑपरेटर्स, उसके अंदर किसी एक पर्सन को जो है ट्रेन करके रखना, ये जो है फॉस्टेक का जो है मेन एम है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 103 वो है the advantages of third party private auditing includes. जो एडवांटेजेस है थर्ड पार्टी प्राइवेट ऑडिटिंग जो है उसका जो मेन एडवांटेजेस है वो क्या है? पहला ऑप्शन है increase the frequency of regulatory inspection conducted by the licence authorities, weakness of the food safety surveillance system. तीसरा है मेरा reduce the regulatory food safety inspection conducted by the central और द स्टेट लाइसेंसिंग अथॉरिटी।
देखो क्वेश्चंस जो है वो साफ साफ आंसर बता रहे हैं कि जो थर्ड पार्टी जो प्राइवेट एजेंसीज होती है उसके द्वारा हम लोग जो ऑडिटिंग करवाते हैं FSSAI में, उसका काम क्या होता है? उसका काम होता है कि जो प्रेशर है सेंट्रल या स्टेट फूड लाइसेंसिंग अथॉरिटी का वो कम जाए, कम हो जाए। तो जो तीसरा वाला जो ऑप्शन होगा वो राइट आंसर होगा। ठीक है, ये सारे टॉपिक्स बहुत अच्छे से मैंने आपको करवाए हुए हैं कोर्सेज के अंदर। तो अगर आपने वीडियोस जो है अगर नहीं देखी है तो उसे ज़रूर देखिए। उसके अंदर कोर्सेज खरीदने से सिर्फ नहीं होता, उसे अच्छे से पढ़िए और वीडियोस जो है अनलिमिटेड टाइम आप देख सकते हैं। उसे जितनी बार देखोगे उतना ज़्यादा क्लियर होगा कॉन्सेप्ट आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4, और याद रखना कि सिर्फ वीडियो देखना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके बाद सारे क्वेश्चंस जितने भी एमसीक्यूज वगैरह सब हमने कवर जो करे हैं कोर्सेज के अंदर उसे जरूर से जरूर करना है। अगर आप 25 आउट ऑफ 25 क्वेश्चन एक्सपेक्ट करते हैं कि आप मेरे कोर्सेज को लेने के बाद आपके 25 आउट ऑफ 25 आ जाए, तो बस इसका सिर्फ एक ही रामबाण है। सबसे पहले आप वीडियोस देखिए, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। साउथ इंडियन स्टूडेंट है तो आप ई बुक रीड कर लीजिए एक बार, और उसके बाद जितने भी टेस्ट मैंने दिए हुए हैं, चाहे वो मस्ट do के फॉर्म में है, चाहे वो प्रैक्टिस टेस्ट है FSSAI के, मतलब टोटल 400 प्लस जो क्वेश्चंस है वो आपके सारे के सारे होने चाहिए। इतना अगर आप अच्छे से कर लेते हैं तब जाकर के आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं मेरा 25 आउट ऑफ 25 आएगा। नहीं तो सर आप सिर्फ वीडियो देखोगे दो चार और बोलोगे सर मैंने आपका कोर्स लिया था और फिर जो है मेरा एक भी क्वेश्चन लड़ा नहीं, तो फिर मैं कुछ नहीं कर सकता इस सिचुएशन पे। 104 नंबर का क्वेश्चन है, which type of organisation is FSSAI। FSSAI जो है वो एक स्टेचुरी बॉडी है, तो स्टेचुरी बॉडी जो है वो मेरा इसका राइट आंसर होगा। 105 नंबर का क्वेश्चन है, in which budget government first time mentioned about the FSS act 2006, 2002, 2002। बहुत बार क्वेश्चन करवा दिया है, ये सब मुझे भी याद हो गया, सारा का सारा रटा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 106 जो है वो हमें ये कह रहा है कि who is the prime minister of India when the FSS act was passed by the parliament. Manmohan Singh, ये इसका राइट आंसर होगा। 107 की बात करें तो क्वेश्चंस इजी हैं यहाँ पे, अभी देखो, मतलब ये सारे क्वेश्चंस मैंने आपको, अ, पेपर्स में करवाए हुए हैं, जो है यूट्यूब पे भी बहुत सारे क्वेश्चंस आपको इसमें के अंदर से मिल जाएंगे। तो लगभग लगभग में सारा चीज हो गया है FSSAI role function and initiative का। और ये कोर्स स्टार्ट करने का जो मेन एम था वो ये था, या यूट्यूब पे वीडियोस बनाने का मेन एम ये था कि FSSAI role function and initiative ये जो टॉपिक ऐसा है जिसका कंटेंट जो है इजीली अवेलेबल नहीं है, तो उसे मैं इतना पॉपुलर बना दूं, चाहे वो कोर्सेज वाला कंटेंट हो चाहे वो यूट्यूब वाला कंटेंट हो, कि अगर स्टूडेंट अगर, अगर रेगुलरली अगर वो चाहे वो यूट्यूब पे ही वीडियोस देख रहा है, अगर वो अच्छे से देखे तो वो 25 में एटलीस्ट जो है 20 क्वेश्चंस वो करके आए। और मुझ, ज-, अगर मैं मॉक टेस्ट की बात करूं तो मॉक टेस्ट को इसी तरह से डिज़ाइन करा गया है ताकि अगर आप अच्छे से अगर रेगुलर हैं Nishant eAcademy के फॉलोअर्स तो आपको सारे क्वेश्चन बहुत आराम से इजीली हो जाएंगे।
ठीक है, लेकिन थोड़ा एनालिटिकल बनिएगा। क्वेश्चंस अब जैसे हु एस्टेब्लिश्ड FSSAI बोला गया है तो डॉक्टर अनबुमणि रामादोस ये इसका जो है राइट आंसर होगा। तो एस्टेब्लिश करा तो आपने ये लर्न कर लिया कि जो है डॉक्टर अनबुमणि रामादोस ने इसे एस्टेब्लिश करा, कब करा ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। ठीक है, तो ये थोड़ा एनालिटिकल बनिए, गूगल करिए, जरूरी नहीं कि अब मैं सारी चीज़ें मैं ही आपको बताऊं, थोड़ा गूगल करिए, थोड़ा सा और जान लीजिए FSSAI के बारे में अपने से, ताकि आपको वो सारी चीज़ें और अच्छे से पता हो जाए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 108 की बात करें तो वो कह रहा है कि from which date FSSAI started working, कब से FSSAI ने काम करना शुरू करा। अब देखो ये भी जो है बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस होता है, बहुत सारे स्टूडेंट जो है बार बार कहते हैं कि सर FSSAI जो है कब स्टेब्लिश हुआ है, ये आपने जो है 5 सितंबर बोला हुआ है, फिफ्थ सितंबर 2008, लेकिन जो है बहुत जगह पे फिफ्थ अगस्त 2011 लिखा हुआ है। सर कौन सा याद करें? तो याद रखना कि FSSAI जो है वो स्टेब्लिश्ड हुआ है 5 सितंबर, फिफ्थ सितंबर 2008 को, लेकिन वो वर्किंग जो इस कंडीशन में जो आया, मतलब जो काम करना जो शुरू करा है वो फिफ्थ अगस्त 2011 से उसने स्टार्ट करा है। ठीक है, तो अगर वर्किंग से रिलेटेड क्वेश्चन आया तो फिफ्थ अगस्त होगा, फिफ्थ अगस्त 2011। अगर आपसे पूछा जाएगा कि साफ साफ कि कब एस्टेब्लिश हुआ था, तो हुआ था FSSAI, तो 5 सितंबर 2008 को ये एस्टेब्लिश हुआ था। 109 नंबर का क्वेश्चन है, when did FSS act 2006 get the assent of the president, कब जो है इसे प्रेसिडेंट की सहमति मिली थी? तो 23 अगस्त 2006। इस पूरे टेस्ट में डेट्स मैंने कुछ ज़्यादा दिए हुए थे, उसका रीज़न ये था कि जो है आपको डेट्स जो है अच्छे से याद हो जाए और इससे क्वेश्चन जो है आपके लड़ेंगे एग्जाम में, तो इसीलिए जो है टारगेट यही था कि आपको जो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो एक बार अच्छे से रिवीजन मैं करवा दूं। 1010 नंबर का क्वेश्चन है, what is the total number of members present in FSSAI। FSSAI के अंदर टोटल कितने मेंबर होते हैं? तो 22 मेंबर हैं, ये 22 जो है, ये 22 जो है, ये इसका राइट आंसर होगा। 111 नंबर के क्वेश्चंस की बात करें, what is the total number of laws subsumed under FSS act 2006, 8 है, 8 इसका राइट आंसर है। ठीक है, बहुत सारे बच्चे 7 कहेंगे, 7 नहीं है सर, 8 है। ठीक है, कहाँ मिलेगा? तो बहुत सिंपल है, FSS act 2006 जो है ये गूगल करिए, FSSAI के साइट से ही वो निकालिएगा, उसे रीड करिए, वहां पे आपको सबज्यूम्ड लॉ 8 दिख जाएगा। जहां 7 लिखा हुआ है वहां पे मिसलेनियस एक एक्ट है, उसके बारे में मेंशन नहीं करा गया है। एक मिसलेनियस एक्ट भी है जो 8वें नंबर का एक्ट है, जिसके कारण जो है total number of subsumed law कितने हो गए, 8। आपको ये एग्जैक्टली कहाँ मिल जाएगा, आप सिंपली FAQ search करिएगा, frequently asked question FSS Act 2006। तो आपको एक फाइल दिख जाएगी या एक पीडीएफ दिख जाएगा FSSAI का, आप वहाँ पे जाकर के क्वेश्चंस देखना, आपको एक क्वेश्चन जो है आपको मिल जाएगा कि कितने सारे टोटल लॉ जो है सबज्यूम करे गए हैं एफएसएस एक्ट में। वहाँ भी FSSAI ने 8 ही बताया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 112 की बात करें तो why the FSS act is needed, FSS act की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो पहला है कि कंसोलिडेट करना था पिछले जितने भी लॉज थे उसे, और दूसरा जो है FSSAI जो बॉडी है उसे जो है क्या करना था, एस्टेब्लिश करना था। तो बोथ ए एंड बी इसका राइट आंसर होगा। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर 113 है, who is the responsible authority for the implementation and enforcement of FSS act 2006। FSS act 2006 का इम्प्लीमेंटेशन का जो जिम्मा है या इन्फोर्समेंट जो है लॉ जो करवा रही है, ये कौन करवाएगी, कौन सी अथॉरिटी करवाएगी? पहला ऑप्शन है food safety and standard authority of India यानी कि FSSAI, दूसरा जो है स्टेट फूड अथॉरिटी, तीसरा ऑप्शन है बोथ ए एंड बी, और चौथा ऑप्शन है नीदर ए नॉर बी। ये तो होगा नहीं, ये इसका राइट आंसर होगा बोथ ए एंड बी, क्योंकि सेंट्रल लेवल पे तो FSSAI ही करवाती है, लेकिन उसे प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करवाना हर एक स्टेट पे, तो वो जो है स्टेट अथॉरिटी का काम होता है, तो स्टेट फूड अथॉरिटी भी इसका राइट आंसर होगा। 114 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 114 कह रहा है कि what is the tenure of the member of FSSAI। FSSAI के मेंबर का टेन्योर क्या है? जो राइट आंसर है इसका वो है मेरा 3 इयर्स और 62 इयर्स ऑफ एज। वही अगर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो उसमें पूछा गया है tenure of chairperson of FSSAI, और इसका जो राइट आंसर है वो है मेरा 3 इयर्स या फिर 65 इयर्स ऑफ एज। तो 65 साल का हो जाने के हो अगर वो हो जाते हैं या फिर 3 साल का जो उनका सर्विस हो जाता है तब वो जो है उनका जो टेन्योर जो है वो ख़त्म हो जाएगा, स्थगित हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 116 की बात करें, 116 नंबर का question, the mandates assigned to FSSAI, क्या क्या जो है, जो है मैंडेट्स हैं FSSAI का, जनादेश क्या क्या है? तो लेइंग डाउन साइंस बेस्ड, मतलब क्या क्या मेन जो है मोटिव FSSAI का वो क्या है? तो lay down science based standards for articles of food, ये पहला है। दूसरा जो है to regulate the manufacture, storage, distribution, sales and imports of food है। टू फैसिलिटेट फूड सेफ्टी है। चौथा वाला जो ऑप्शन होगा ऑल ऑफ द अबव, यही इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 117 की बात करें, ये है मेरा which agency regulates FBOs in India. कौन सी एजेंसी है जो एफबीओ इंडिया के अंदर जितने भी एफबीओज हैं उसे रेगुलेट करने का काम करती है? तो FSSAI इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 118 नंबर का, which agency is responsible for investigating food borne illness and foreign object complaints. तो जो राइट आंसर है वो है मेरा FSSAI, इसी का काम है ये। क्वेश्चन नंबर 119 की बात करें तो वो, वो 119 नंबर का क्वेश्चन में कह रहा है कि which section of FSS act prohibits the use of processing aids which are not prescribed by FSSAI। Question है यहाँ पे कौन सा सेक्शन है एफएसएस एक्ट का जो हमें, जो प्रोसेसिंग एड्स को जो है वो हम लोग बिना परमिशन के या बिना FSSAI के प्रिस्क्रिप्शन के प्रिस्क्राइब किए जो किए गए हैं उसके अलावा जो है हम लोग ऐड नहीं कर सकते, मिला नहीं सकते। तो कौन सा सेक्शन है? तो सेक्शन 19 है। ठीक है, सेक्शंस के बारे में सारे इंपॉर्टेंट सेक्शंस जो हैं वो मैंने अपने वेबसाइट पे मेंशन करे हुए हैं, Nishant eAcademy dot in. आप सिंपली वहां पे जाइए, आपको मिल जाएगा। आप सिंपली गूगल कर लीजिएगा section of FSSAI dash Nishant eAcademy, तो आपको जो है सारे सेक्शंस की लिस्ट आपको मिल जाएगी, आप वहां से भी रीड कर सकते हैं। 120 नंबर का क्वेश्चन है, what is the total number of divisions with which FSSAI works. जो है FSSAI के अंदर टोटल कितने सारे डिविजन्स हैं जिसके अंदर FSSAI work करता है, तो आंसर है मेरा 11, टोटल 11 डिवीजन है। तो ये टोटल 120 क्वेश्चंस हो गए। ठीक है, मेन जो है मोटिव था ये पूरे LIVE MOCK TEST करवाने का कि जो स्टूडेंट अच्छे से पढ़ रहे हैं उनका कॉन्फिडेंट बूस्ट हो, जो थोड़े से डाउन है जिन्हें लगता है कि वही बेस्ट है और उनसे जो है ज़्यादा अच्छा कोई नहीं कर सकता, तो उन्हें थोड़ी सी समझ हो कि कंपटीशन बहुत हाई है। अगर असिस्टेंट पोस्ट की बात करें तो 33 वैकेंसीज ही है, तो यहाँ पे आपको साम दाम दंड भेद हर चीज़ अच्छे से जो है यूज़ करना पड़ेगा, साथ ही साथ बहुत ही हम्बल होकर के काम करना पड़ेगा, तभी जाकर के आप जो है सक्सेसफुल होइएगा। और परमात्मा करे जो अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो सही तरीके से प्रिपरेशन कर रहे हैं, ईश्वर उन्हें जरूर सफल करेगा। नाउ ये जो है LIVE MOCK TEST लास्ट था, टोटल 3 LIVE MOCK TEST हो चुके हैं। अब एक्स्ट्रा जो है फोर्थ LIVE MOCK TEST, चूंकि समय नहीं है तो जो है, और थोड़ा मैं अभी होम टाउन पे हूँ तो जो है मुझे समय भी नहीं मिलेगा सही तरीके से, तो मैं आपको एक्स्ट्रा जो है FSSAI से रिलेटेड अभी कुछ समय के लिए मैं आपको कुछ चीज़ें कुछ भी जो है प्रोवाइड नहीं करवा पाऊंगा। तो जहाँ इतना तक हो गया ये यूट्यूब पे इतना काफ़ी है, आप इसे अच्छे से रिवीजन करिए। और अगर कुछ और किसी भी तरह का अगर कोई पीडीएफ वगैरह सब चाहिए होगा, किसी तरह का नोट्स चाहिए होगा, तो आप Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लीजिए। आपको वहाँ पे इन सारे जितने भी मैंने मॉक टेस्ट करवाए हैं इनका आपको पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, सो अच्छे से पढ़ाई करिएगा, अपना रिजल्ट अच्छा करिए, अपने परिवार का अपना नाम रोशन करिए, सक्सेस पाइए। ठीक है, अच्छे से जॉब लीजिए और अपने आप को सेटल करिए। इसके अलावा जो है ये फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए हर स्टूडेंट की, इसके अलावा कुछ नहीं है लाइफ में, कुछ मैटर करता ही नहीं है अभी फिलहाल इस सिचुएशन पे।
सो, यही कहना था। Thanks for watching this video and wish you good luck for your paper.